नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर पर्यावरण की ईवीएस के 50 प्रश्नों के बारे में, और ये प्रश्न आपके यूपीटेट एग्जाम में 2011 से लगाकर 2022 तक जो पूछे गए हैं उसमें से 50 प्रश्नों को छांटा गया है, हर एक प्रश्न को समझाया गया है, तो आपको स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है। ऐसे ही हर सब्जेक्ट की पीडीएफ यहाँ पर बना रहे हैं, जब कंप्लीट हो जाएगी तो आप हमारे ऐप्स के माध्यम से उसे प्राप्त कर सकते हैं। ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा और ऐप्स का नाम है आपका Online Study With Dk. चाहे तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर प्ले स्टोर पर जाकर भी Online Study With Dk लिखेंगे तो आसानी से आप हमारे ऐप्स के ऐप्स पर पहुंच जाएंगे और उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। कुछ समय बाद ये पीडीएफ आपको वहां पर उपलब्ध हो जाएगी। तो शुरुआत करते हैं। हर एक प्रश्न को समझाया गया तो आपको स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है और अंत में हमें जरूर बताना है कि आज का जो वीडियो है वो आपको कैसा लगा। शुरुआत करते हैं। इनमें से कौन वर्तमान राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षता अध्यक्ष है? यहाँ पर देखिए, ये प्रश्न आपके यूपीटेट एग्जाम में पूछा गया है। वर्तमान राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष के बारे में पूछा गया था। क्या गिरजा व्यास है, रेखा शर्मा है, यास्मीन अबरार है या फिर मालिनी भट्टाचार्य। यहाँ पर वर्तमान राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष के बारे में आपको बताना है कौन है। चाहे तो आप भी इसका आंसर कमेंट्स के माध्यम से या फिर अपनी कॉपी में लिखकर टोटल 50 प्रश्नों में बताना है कि कितने नंबर आपको आ रहे हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा रेखा शर्मा, जो वर्तमान राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष है, अभी भी वर्तमान में है, तो कौन है वो? रेखा शर्मा है। इनका कार्यकाल कब से शुरू किया था इन्होंने? तो उन्होंने सात आठ दो हज़ार अठारह में इन्होंने कार्यकाल संभाला था और अभी तक ये ही अध्यक्ष हैं, यानी कि वर्तमान में है ना। इनके बारे में सारी जानकारी आपको देंगे, तो वन बाय वन करके सुनिएगा। देखिए, जैसा कि मैं आपको उत्तर बता चुका हूं, रेखा शर्मा। रेखा शर्मा भारत की राष्ट्रीय महिला की वर्तमान अध्यक्ष यानी कि अभी भी है। सात आठ दो हज़ार अठारह इनका कार्यकाल पूछे तो उन्होंने अपना पद कब ग्रहण किया था? सात आठ दो हज़ार अठारह को किया था और आज तक ये महिला आयोग की अध्यक्ष यानी कि वर्तमान अध्यक्ष के बारे में पूछे तो रेखा शर्मा आप क्लिक कर दीजिएगा, आपका सही आंसर होगा। यदि पूछे कि इसकी स्थापना कब हुई थी राष्ट्रीय महिला आयोग की, तो इसकी स्थापना हुई थी इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बानवे। इंपॉर्टेंट है, इसकी स्थापना के बारे में पूछा जा सकता है। तो इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बानवे में भारत सरकार ने राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की थी। अब इसका उद्देश्य क्या था? तो याद रखिएगा, इसका उद्देश्य था भारत भारत में महिलाओं के अधिकार का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व करने के लिए और उनके मुद्दों और चिंताओं के लिए एक आवाज प्रदान करना था आपका राष्ट्रीय महिला आयोग का। यदि देखिए यहाँ पर वर्तमान पूछे तो आप टिक कर सकते हैं कि रेखा शर्मा, लेकिन यहाँ पर प्रथम अध्यक्ष के बारे में पूछे कि राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन थी, इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा जयंती पटनायक। याद रखिएगा नाम जयंती पटनायक, ये प्रथम अध्यक्ष थी राष्ट्रीय महिला आयोग की, है ना। और इनका जो कार्यकाल था वो तीन दो उन्नीस सौ बानवे से तीस एक उन्नीस सौ पंचानवे तक था। कुछ समय बाद सारे सब्जेक्ट की पीडीएफ जैसे कि मैंने आपको बताया इसी प्रकार से समझाया गया है, तो वो आपको Online Study With Dk पर मिल जाएगी, तो वो उसको डाउनलोड करिए करके रखेगा। तो कुछ समय बाद ही वो पीडीएफ आपको देखने को मिलेगी। 2011 से लगाकर दो तक सारे पेपर आपको वहां पर अवेलेबल हो जाएंगे। चलिए दूसरा प्रश्न है लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा और राज्यसभा की जो संयुक्त बैठक है ये किसके द्वारा आहूत की जाती है, किसके द्वारा ली जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा, लोकसभा के अध्यक्ष, संसद या फिर राज्यसभा के सभापति। इंपोर्टेंट है, इस प्रकार के प्रश्न आपके यूपीटेट एग्जाम में आगे भी पूछे जा सकते हैं। इस पर एक प्रॉपरली मैंने वीडियो बनाई, संविधान से जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं, यानी कि अभी तक पर्यावरण अध्ययन में जो भी प्रश्न पूछे गए हैं टॉपिक वाइज मैं आपको वीडियो दे चुका हूं। यदि आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट मैंने बना के रखी है, उस पर जाकर आप हर एक वीडियो को देख सकते हैं। तो लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? तो सभी को पता होगा, ये की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। भारत का ये प्रथम नागरिक होता है, जैसे कि सभी को पता है भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? आपका राष्ट्रपति होता है। और राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है, तो आपको पता होना चाहिए कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। तथा प्रधानमंत्री के परामर्श से प्रधानमंत्री के परामर्श से वहां अन्य मंत्रियों की भी नियुक्ति करता है। प्रधानमंत्री के परामर्श से क्या करता है, वहां अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी करता है। साथ में लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक राष्ट्रपति द्वारा आहूत की जाती है और राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है। यदि पूछे कि लोकसभा को भंग कौन कर सकता है, तो याद रखिएगा राष्ट्रपति कर सकता तथा संसद की संयुक्त बैठक बुला सकता है, है ना। तो संसद संसद की संयुक्त बैठक में कौन कौन आता है आपका? लोकसभा और राज्यसभा, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला प्रश्न है आपका तीसरा, गिर सॉरी जो गिर शेर परियोजना है ये कहां पर स्थित है? गिर शेर परियोजना के बारे में पूछा गया, क्या गुजरात में है, महाराष्ट्र में है, उत्तर प्रदेश में या फिर मध्य प्रदेश में है? गिर शेर परियोजना के बारे में पूछा गया है। तो ये जो स्थित होगा आपका, ये होगा आपका गुजरात में। कहां पर होगा? गुजरात में होगा, गुजरात के जूनागढ़ जिले में। आगे हम बात करेंगे, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है या फिर वन्यजीव अभ्यारण्य है, ये गुजरात के जूनागढ़ जिले में स्थित है। और ये और इसको अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान कब घोषित किया गया था? तो अभ्यारण्य इसे उन्नीस सौ पैंसठ में घोषित किया गया था और राष्ट्रीय उद्यान इसे 1975 में घोषित किया गया था। इसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। साथ में जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है, है ना, ये किसके लिए प्रसिद्ध है? याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, एशियाई शेरों के लिए पूछा जाता है सीधे सीधा कि एशियाई शेरों के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है, तो वह है गिर राष्ट्रीय उद्यान। और भी जो गुजरात में प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है उसमें आपका गिर राष्ट्रीय उद्यान है जो कि अभी पूछा गया है। मरीन राष्ट्रीय उद्यान पूछे तो ये भी गुजरात में है। ब्लैक बुक राष्ट्रीय उद्यान पूछे तो ये भी आपका गुजरात में है। और गल्फ ऑफ कच्छ ये भी आपका गुजरात में है। ये चार प्रकार के जो प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है सभी के सभी गुजरात में स्थित है और ये भी आगे आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आपको याद रखना है। साथ अगला प्रश्न है चौथा, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ से आशय। यहाँ पर देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का पूरा नाम पूछा गया है। वर्ल्ड वाइल्ड फंड है, वर्ल्ड वॉर फंड है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है या फिर वर्ल्ड वॉच फंड है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का पूरा नाम यानी कि इसका आशय क्या है? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड से है। तो इसका सही आंसर आपका क्या होगा? तीसरा वाला होगा। इसके बारे में हम जान लेते हैं।
देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का पूरा नाम क्या है? जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है। साथ में यहाँ विश्व का सबसे बड़ा संरक्षण संगठन है। सबसे बड़ा संरक्षण संगठन के बारे में पूछे तो आपको पता होना चाहिए वो कौन सा संगठन है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है। ये कब अस्तित्व में आया था? तो ये 29 अप्रैल 1961 को अस्तित्व में आया था। कब आया था? 29 अप्रैल 1961। और यहाँ पर्यावरण संरक्षण अनुसंधान से संबंधित कार्य करता है। किससे संबंधित कार्य करता है? पर्यावरण संरक्षण अनुसंधान से संबंधित काम करता है। इसके मुख्यालय के बारे में पूछे कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मुख्यालय कहां पर है, तो ये स्विट्जरलैंड में है। स्विट्जरलैंड में कहां पर है? तो ग्लैंड शहर में है, है ना। और इसका प्रतीक चिन्ह पूछा जाता है, इंपोर्टेंट है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो याद रखिएगा पांडा है, विशाल पांडा इसका प्रतीक चिन्ह है। इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। आगे हम बात करेंगे पांचवें प्रश्न की, गंगा नदी के बारे में। देखिए गंगा नदी कहां से निकलती है? अरावली श्रेणी से निकलती है, लद्दाख ग्लेशियर से निकलती है, गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, या फिर मिलाप ग्लेशियर से निकलती है। गंगा नदी कहां से निकलती है? सरल सा प्रश्न है, इसके बारे में सारी जानकारी आपको दूंगा, एक एक करके सुनिएगा। तो गंगा नदी कहां से निकलती है सभी को पता होगा, गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। कहां से निकलती है? ये उत्तराखंड में स्थित है और उत्तराखंड स्थित गंगोत्री ग्लेशियर हिमनद से ये निकलती है ना। आगे हम इसके बारे में आपको बताएंगे, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जो गंगा नदी है वो उत्तराखंड स्थित गंगोत्री ग्लेशियर हिमनद से निकलती है और ये बंगाल की खाड़ी में समाप्त होती है। जैसे निकलना यहाँ पर पूछ ले कि कहाँ से निकलती है, तो विकल्प में था गंगोत्री ग्लेशियर, है ना, आपने टिक कर दिया। लेकिन यदि ये पूछा जाए कि कहाँ पर समाप्त होती है या कहाँ पर गिरती है, तो आपको पता होना चाहिए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। और मीठे जल में पाई जाने वाली जो दुर्लभ डोल्फिन यहाँ पाई जाती है, पूछा जाए कि डोल्फिन कहाँ पर पाई जाती है, है ना, तो ये आपका आ, जो गंगा नदी उसमें पाई जाती है ना। और गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है। यदि पूछा जाए कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वो कौन सी होगी? आपकी गंगा नदी होगी। इसकी लंबाई पूछे तो भारत में इसकी कुल लंबाई कितनी है? 2525 किलोमीटर है। कितनी है? 2525 किलोमीटर है। और गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी के बारे में पूछे, इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपकी यमुना नदी होगी। और पूछा भी गया है कि गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, तो वो यमुना नदी है। यमुना नदी के साथ साथ कौन सी गंगा की सहायक नदी है, तो वो आपकी यमुना है, गंडक है, रामगंगा है, सोन है, घाघरा है, गोमती है, कोशी है, तमसा है, पुनपुन है और महानंदा है। क्योंकि इस प्रकार से प्रश्न भी पूछा जाता है कि जैसे कि विकल्प में दे दिया, प्रश्न में पूछा गया कि सोन किसकी सहायक नदी है, तो आपको पता होना चाहिए गंगा की। इस प्रकार से आपको इन नदियों के बारे में भी पता होना चाहिए, सारी की सारी गंगा नदी की सहायक नदियां हैं। आगे हम बात करें भारत की पवित्र नदी के बारे में पूछे तो कौन सी नदी होगी, तो वो भी आपकी गंगा नदी होगी। और गंगा नदी के जो प्रमुख दो स्रोत के बारे में पूछे तो कौन कौन से होंगे? भागीरथी और अलकनंदा है, अलकनंदा है। कौन सी? भागीरथी और अलकनंदा इंपोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। आगे और बात करेंगे भागीरथी और अलकनंदा नदियां देवप्रयाग में मिलती है। यदि पूछे जो भागीरथी और अलकनंदा नदियां हैं ये कहाँ पर मिलती हैं, तो ये देवप्रयाग में मिलती है। कहाँ पर? देवप्रयाग में मिलती हैं। और गंगा नदी आपका उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, झारखंड में, पश्चिम बंगाल में तथा बांग्लादेश में पूछा जाता है कि जो गंगा नदी है कहाँ से होकर बहती है, तो आपका ये उत्तराखंड से निकलती है, जैसे कि हमने आपको बताया, फिर उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश, बांग्लादेश से होकर बहती है। ये तो हुए आपके राज्य और देश के बारे में। अब यदि ऐसा पूछे कि गंगा नदी के किनारे कौन से शहर बसे हुए हैं, तो उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। गंगा नदी के किनारे जो बसे शहर है उसमें आपका हरिद्वार है, कानपुर है, इलाहाबाद है, है ना, प्रयागराज है ना, आप क्या कर दिया है इसका नाम प्रयागराज कर दिया। तो प्रयागराज है आपका, पटना है, भागलपुर है, वाराणसी है, कोलकाता शहर है, ये सभी के सभी आपके गंगा नदी के किनारे बसे हुए हैं। इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। बांध की हम बात करें तो गंगा नदी पर फरक्का बांध तथा टेहरी बांध पूछा जाता है सीधा सीधा कि टेहरी बांध किस नदी पर बनाया गया है, तो आपको पता होना चाहिए गंगा नदी पर बनाया गया है। फरक्का बांध भी गंगा नदी पर ही बनाया गया है। बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है ये पूछा जाता है, तो बांग्लादेश में जो गंगा नदी को पद्मा नदी के नाम से जाना जाता है। किस न, किस नाम से जाना जाता है? पद्मा नाम से जाना जाता है बांग्लादेश में, ये भी इंपॉर्टेंट है। साथ में भारत सरकार द्वारा गंगा नदी को भारत के राष्ट्रीय नदी का दर्जा कब प्रदान किया गया था, तो ये किया गया था नवंबर 2008 में, है ना। ये पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है सारे के सारे पॉइंट, इसको आपको ध्यान में रखना है, नोट्स बना लीजिएगा, एक बार पढ़ लीजिएगा, आसानी से आपको याद हो जाएगा। छठा प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय स्थित है। देखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? जेनोवा में, हैंग में, न्यूयॉर्क में है या फिर पेरिस में है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय पूछा गया है कहाँ पर स्थित है। आप भी, जैसे कि मैंने शुरू में आपको बताया था कि आप भी उसका आंसर दे सकते हैं कमेंट्स के माध्यम से या फिर कॉपी में, है ना। इससे आपको पता चल जाएगा कि यदि आगे भी इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे तो आप कितना हल कर पाएंगे, कितने आपको अंक प्राप्त हो सकते हैं। तो छठा प्रश्न है और इसका सही आंसर होगा आपका हैंग में, है ना। कहां पर है ये अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय? हैंग में स्थित है। आगे हम बात करेंगे हैंग कहां पर आता है, नीदरलैंड में है। आगे हम इसको देखेंगे। देखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय शांति महल, पीस पैलेस कहा जाता है, जो कि हैंग में है। और हैंग कहां पर है आपका? नीदरलैंड में है ना। सीधे सीधे नीदरलैंड भी विकल्प में दे तो भी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो 3 अप्रैल 1946 को हुई थी। कब हुई थी? 3 अप्रैल उन्नीस सौ छियासी, सॉरी, छियालीस को हुई थी। स्थापना जरूर याद कर लेना है, जहां पर भी मैं स्थापना बता रहा हूं, क्योंकि जो यूपीटेट एग्जाम में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं आपके स्थापना भी पूछी जा सकती है ना। तो इसकी स्थापना हुई थी 3 अप्रैल 1946 को। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के आधिकारिक कामकाजी जो भाषा है वो कौन सी है, तो उसमें अंग्रेजी भी है और फ्रेंच भी है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के बारे में पूछा गया है ना। और इसे राज्यों द्वारा प्रस्तुत कानूनी विवादों को निपटाने और संयुक्त राष्ट्र निकायों और एजेंसियों से कानूनी सवालों पर सलाहकार राय देने के लिए बनाया गया है। किसके लिए बनाया गया ये यहाँ पर बताया गया है कि इसे राज्यों द्वारा प्रस्तुत कानूनी विवादों को निपटाने और संयुक्त राष्ट्र निकायों और एजेंसियों से कानूनी सवाल पर सलाहकार सलाहकार राय देने के लिए इसको बनाया गया है। किसको? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय को, है ना। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। सातवां प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान में विधि का शासन विचार कहां से लिया गया है? यहां पर मैं लगभग लगभग आपको दस देशों के बारे में बताऊंगा कि दस देशों से क्या क्या लिया गया है भारत, भारतीय संविधान में, है ना। तो सबसे पहले इसका आंसर जान लेते हैं कि भाई भारतीय संविधान में विधि का शासन विचार कहां से लिया गया है? अमेरिका से, इंग्लैंड से, स्विट्जरलैंड से या फिर आयरलैंड से। सही आंसर आपका क्या होगा? सही आंसर होगा आपका इंग्लैंड, है ना। विधि का शासन विचार कहां से लिया गया है? आपका इंग्लैंड से लिया गया है। तो एक एक करके हम जो इंपॉर्टेंट देश है उनके बारे में जानेंगे, है ना। जैसे कि उत्तर मैंने आपको बता ही दिया है, इंग्लैंड होगा। सबसे पहले जानेंगे आप संयुक्त राज्य अमेरिका से क्या लिया गया है और जो इंपोर्टेंट है उसी को रखा है ना। तो मौलिक अधिकार पूछा जाए कि मौलिक अधिकार कहां से लिया गया है, किस देश से लिया गया है, तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। ब्रिटेन से क्या लिया गया है, तो इससे संसद की शासन प्रणाली ली गई है। द्विसदनात्मक प्रणाली पूछा जाता है, देखिए ये इंपोर्टेंट है, द्विसदनात्मक प्रणाली एवं एकल नागरिकता ये किससे ली गई, किस देश से, तो ये भी ब्रिटेन से ली गई है। मंत्रिमंडल प्रणाली ये भी आपका ब्रिटेन से लिया गया है। आयरलैंड से इंपोर्टेंट है, नीति निर्देशक सिद्धांत कहां से लिया गया है, तो ये आपके आयरलैंड से लिया गया है। ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है, तो प्रस्तावना की भाषा ली गई है, समवर्ती सूची, ये भी इंपोर्टेंट है, समवर्ती सूची है ना, कहां से लिया गया है, आपका ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। जो इंपोर्टेंट है सिर्फ उन्हीं को रखा गया है ना। जर्मनी से क्या क्या लिया गया है, आपातकाल के दौरान राष्ट्रपति के मौलिक अधिकार संबंधी शक्तियां कहां से ली गई है, राष्ट्रपति के मौलिक अधिकार शक्तियां याद रखिएगा आपातकाल के दौरान, तो ये जर्मनी से लिया गया है। दक्षिण अमेरिका से राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन, संशोधन की प्रक्रिया, यह सभी दक्षिण अमेरिका से लिया गया है। केंद्र द्वारा राज्य राज्यपाल की नियुक्ति पूछा जाता है कि केंद्र द्वारा राज्यपाल की जो नियुक्ति है ये कौन से देश से लिया गया है, तो ये कनाडा से लिया गया है। सोवियत संघ से क्या लिया गया है, तो मौलिक कर्तव्य लिए गए हैं और मूल कर्तव्य और प्रस्तावना, ये सभी सोवियत संघ से लिया गया है। जापान से क्या लिया गया है, आपका कानून बनाने की जो प्रक्रिया है वो आपका जापान से लिया गया है। साथ में दसवां आपका देश है, इससे संविधान की प्रस्तावना में स्वतंत्रता ली गई है। समानता और बंधुत्व का सिद्धांत फ्रांस के संविधान से लिया गया, समानता का अधिकार है ना, ये कहां से लिया गया है, फ्रांस से लिया गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए दस देशों के बारे में मैंने आपको बताया, दसों के दसों इंपोर्टेंट हैं, कहां से क्या लिया गया है ये इंपोर्टेंट है। इस प्रकार के प्रश्न आपके यूपीटेट एग्जाम में पूछे जाते हैं। आठवां प्रश्न है, लोकसभा के चुनाव हेतु अधिसूचना कौन जारी करता है, लोकसभा के बारे में पूछा गया है। भारत का निर्वाचन आयोग, राष्ट्रपति, गृह मंत्रालय या फिर लोकसभा सचिवालय, है ना। पता होना चाहिए आपको कि लोकसभा के चुनाव हेतु अधिसूचना कौन जारी करता है। सही आंसर क्या होगा, भारत का निर्वाचन आयोग। यहां पर चुनाव हेतु पूछा गया है ना, जहां पर चुनाव हेतु पूछा गया हो वहां पर डायरेक्टली आंसर लगा सकते हैं भारत का निर्वाचन आयोग। पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। देखिए भारत निर्वाचन आयोग, जो कि चुनाव आयोग भी इसे कहते हैं हम, है ना, ये लोकसभा के चुनाव की अधिसूचना जारी करता है। और चुनाव आयोग के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको दे देता हूं। ये भारत में संविधान में उल्लेखित नियमों और विनियमों के अनुसार चुनाव प्रक्रियाओं को संचालित करने के लिए जिम्मेदार है, है ना। सीधे सीधे आपसे पूछा जाए कि चुनाव प्रक्रिया को कौन संचालित करता है, तो आपको पता होना चाहिए चुनाव आयोग करता है। और यहाँ आयोग भारत में, ध्यान दीजिएगा कि यहाँ आयोग भारत में लोकसभा, राज्यसभा और राज्य विधानसभाओं और देश में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के कार्यकालों के चुनाव का संचालन करता है। किस किस के आ, किस किस का यह संचालन करता है आपका? लोकसभा, राज्यसभा और राज्य विधानसभाओं और देश में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के कार्यकालों के चुनाव का यह संचालन करता है। इसकी स्थापना के बारे में पूछा जा सकता है, इंपोर्टेंट है। तो इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को। कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी। इसके मुख्यालय के बारे में पूछा जा सकता है कि निर्वाचन आयोग का मुख्यालय कहां पर है, तो इसका मुख्यालय आपका नई दिल्ली में है ना। कहां पर है? नई दिल्ली में है। और मुख्य चुनाव आयुक्त भारत के चुनाव आयोग का प्रमुख होता है, है ना। सीधा सीधा पूछा जाए आपसे कि जो चुनाव आयोग का प्रमुख कौन होता है, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए मुख्य चुनाव आयुक्त, है ना, ये भारत के चुनाव आयोग का प्रमुख होता है, है ना। और भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल पूछे, यहाँ पर प्रथम आयुक्त और जो अभी वर्तमान में उनके बारे में भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम इनके कार्यकाल के बारे में जान लेते हैं। तो इनका क्या कार्यकाल होता है वो छह वर्ष का होता है या फिर पैंसठ वर्ष का। जैसे कि यहाँ पर पैंसठ वर्ष समाप्त हो गए, कोई कोई जो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो उदाहरण के तौर पर तिरसठ वर्ष में बने हैं ना, उनकी वर्ष आयु कितनी तिरसठ है, तो वो दो साल ही कर पाएंगे, पैंसठ वर्ष में उनको सेवानिवृत्त दे दिया जाएगा। इसलिए यहाँ पर पैंसठ वर्ष लिए गए हैं, ज्यादा से ज्यादा पैंसठ वर्ष तक, और ज्यादा से ज्यादा यहाँ पर वर्ष पूछे कार्यकाल तो छह वर्ष तक, है ना, जो भी पहले हो का होता है। भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त, देखिए इंपोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। यदि भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त के बारे में पूछे, वर्तमान प्रथम पूछा गया है ना, प्रथम चुनाव आयुक्त कौन है? सुकुमार सेन थे। कौन थे? सुकुमार सेन। इनका कार्यकाल कितना था, का, कितने से कितना तक का था? 21 मार्च 1950 से 19 दिसंबर उन्नीस सौ अंठावन तक इनका कार्यकाल था सुकुमार सेन का, याद रखिएगा, है ना। और भारत के 25वें और वर्तमान, सीधे सीधे आपसे पूछा जाए, कहीं कभी कभी ऐसा होता है कि वर्तमान नहीं पूछा जाता है, सीधे सीधे आपसे पूछ लिया जाता है कि भारत के 25वें चुनाव आयुक्त कौन है, है ना। इस प्रकार से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो वो भी आ, उस बात का भी मैंने ध्यान रखते हुए ही यहाँ पर सारी चीजें रखी है। यदि 25वें का पूछे या फिर वर्तमान का पूछे, है ना, क्योंकि अभी तक 25 आपके चुनाव आयुक्त बन चुके हैं, तो 25वें और वर्तमान चुनाव आयुक्त कौन है, तो वह राजीव कुमार, है ना। प्रथम चुनाव आयुक्त कौन है? सुकुमार सेन है। और यदि भारत के 25वें और वर्तमान चुनाव आयुक्त के बारे में पूछे तो वो आपके राजीव कुमार है। इन्होंने कब शपथ ली थी, यानी कि इन्होंने अपना वो पद ग्रहण कब किया था? 15 मई 2022 को, और अब तक यानी कि अभी तक भी राजीव कुमार क्योंकि वर्तमान में अभी तक मौजूद है ना। और वी एस रमा देवी भारत की मुख्य चुनाव आयुक्त बनने वाली पहली महिला थी। पहली महिला के बारे में पूछे कि मुख्य चुनाव आयुक्त बनने वाली पहली महिला कौन थी, तो वो वी एस रमा देवी है, है ना। आगे बात करेंगे कि इसकी नियुक्ति कौन करता है, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है, तो यह राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और राज्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति, ये तो आपका जो केंद्र में है उसके बारे में बात की जा रही है, है ना, भारत में हमें हमारे। लेकिन राज्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति, जैसे कि आप उत्तर प्रदेश के हैं, कोई मध्य प्रदेश का है, कोई कहाँ का है, है ना, उसके जो चुनाव आयुक्त की नियुक्ति है वो कौन करता है? वहां का जो राज्यपाल होता है वो करता है राज्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति। तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। चलिए नवा प्रश्न है, लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे को क्या कहते हैं? इंपोर्टेंट है, ये पूछा गया है और आगे भी पूछा जा सकता है। कोई कोई से प्रश्न ऐसे होते हैं जो रिपीटेड होते हैं ना। सार्वजनिक काल है, विशेषाधिकार काल है, शून्य काल है या फिर प्रश्न काल है। लोकसभा की कार्यवाही के जो प्रथम घंटे होते हैं उसे क्या कहा जाता है? देखिए यहां पर जो मैं समय दे रहा हूं आपके लिए दे रहा हूं ताकि आप इसका आंसर आसानी से इत्मीनान से दे सके। तो नवा प्रश्न का जो आंसर होगा आपका प्रश्नकाल होगा। क्या होगा? प्रश्नकाल। प्रथम घंटे को क्या कहा जाता है? कार्यवाही को प्रश्नकाल कहा जाता है। यहाँ पर आगे इसकी सारी जानकारी दी गई है प्रश्नकाल के बारे में कि प्रश्नकाल लोकसभा की कार्रवाई के प्रथम घंटे को प्रश्नकाल कहा जाता है। यदि इसका समय पूछे कि इसका समय क्या होता है तो सुबह 11 बजे से दोपहर 12 बजे तक इसका बीच का जो होगा समय वो एक घंटे का होगा, 11 से 12 बजे का। और इस समय को क्या कहा जाता है? प्रश्नकाल कहा जाता है। इस दौरान सदस्य सवाल पूछते हैं, याद रखिएगा इस दौरान क्या होता है, सदस्य सवाल पूछते हैं और मंत्री आमतौर पर जवाब देते हैं। प्रश्न तीन प्रकार के होते हैं, याद रखिएगा, है ना। यदि सीधा सीधा आपसे पूछे कि इस दौरान आ, जब सदस्य सवाल पूछते हैं और मंत्री आमतौर पर जवाब देते हैं तो उसको कौन सा काल कहा जाता है लोकसभा में, तो याद रखिएगा उसे प्रश्न काल कहा जाता है। और यह तीन प्रकार के होते हैं प्रश्न, एक होता है तारांकित, दूसरा होता है अतारांकित और तीसरा होता है लघु सूचना। ये तीन प्रकार के यहाँ पर प्रश्न होते हैं लोकसभा में प्रश्नकाल के, ये आपको ध्यान में रखना है। दसवां प्रश्न है, तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? तिब्बत में जो सांगपो नदी है तो भारत में उसे किस नाम से जाना जाता है? जैसे तिब्बत में उसे सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है, वैसे ही भारत में उसे किस नाम से जाना जाता है? गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र या फिर सिंधु। इंपोर्टेंट है, आगे भी पूछा जा सकता है। जो प्रश्न ऐसा लगा कि ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है उन्हीं को यहाँ पर लिया गया है। तो देखिए तिब्बत में सांगपो नदी, भारत में इसे ब्रह्मपुत्र नाम से जाना जाता है। किसको? ब्रह्मपुत्र नदी को, है ना। भारत में इसे ब्रह्मपुत्र कहा जाता है, तिब्बत में इसे सांगपो नदी कहा जाता है। इसके बारे में भी यहाँ पर सारी जानकारी रखी गई है, तो यहाँ पर एक एक करके बताऊंगा। देखिए तिब्बत में सांगपो नदी को, सांगपो नदी भारत में ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से इसे जाना जाता है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था। आगे हम बात करते हैं जो ब्रह्मपुत्र नदी है वह तिब्बती पठार से निकलने वाली अंतिम बड़े पैमाने पर मुक्त बहने वाली नदियों में से एक। याद रखिएगा, तिब्बती पठार से निकलने वाली अंतिम बड़े पैमाने पर मुक्त बहने वाली नदियों में से एक है ब्रह्मपुत्र नदी, है ना। और ब्रह्मपुत्र नदी का जो उद्गम है यह मानसरोवर झील के पास कैलाश श्रेणी के चेमायुंग डुंग ग्लेशियर से होता है ना। चेमायुंग डुंग ग्लेशियर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, है ना, क्योंकि सीधा सीधा आपसे पूछा जाता है कि ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ से होता है, तो आपको पता होना चाहिए। इसकी लंबाई पूछे तो देखिए इसकी कुल लंबाई कितनी है, पच्चीस सौ अस्सी, दो हजार पाँच सौ अस्सी किलोमीटर है। लेकिन भारत में पूछे कि भारत में कितनी है, तो भारत में यह तेरह सौ छियालीस किलोमीटर है। भारत भारत में पूछे तेरह सौ छियालीस और कुल लंबाई पूछे तो पच्चीस सौ अस्सी है, दो हजार पाँच सौ अस्सी किलोमीटर। साथ में यदि आपसे पूछे कि विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है, तो वह है जामुली द्वीप। कौन सा है? जामुली द्वीप। और ये कौन सी नदी पर स्थित है, तो यह ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। याद रखिएगा, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप समूह जामुली है जो कि ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। साथ में यारलुंग त्सांगपो तिब्बत में ब्रह्मपुत्र द्वारा बनाई गई सबसे गहरी घाटी है ना, सबसे गहरी घाटी के बारे में आपको पता होना चाहिए। यारलुंग त्सांगपो तिब्बत में ब्रह्मपुत्र द्वारा बनाई गई सबसे गहरी घाटी है। और यारलुंग त्सांगपो को ही यारलुंग जंगबू भी कहते हैं, या फिर या, यारलुंग जंगबो को यारलुंग त्सांगपो के नाम से भी इसे जाना जाता है या फिर कहा जाता है ना। और बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र को किस नाम से जाना जाता है, तो इसे जमुना नदी के नाम से जाना जाता है। कौन सी नदी? जमुना नदी के नाम से जाना जाता है बंगाल, बंगाल, बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र को। तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को सांगपा के नाम से जाना जाता है, जैसे कि अभी प्रश्न में पूछा गया है। साथ में ब्रह्मपुत्र की प्रमुख सहायक नदियों के बारे में आपको पता होना चाहिए, सुबनसिरी, कामेंग, मानस, लोहित, तिस्ता और संकोश। ये सारी की सारी जो नदियां हैं ये आपकी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं, जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। साथ में जो ब्रह्मपुत्र नदी है ये किस खाड़ी में मिल जाती है, तो ये बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। और ब्रह्मपुत्र को लाल नदी के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा, लाल नदी के नाम से किस नदी को जाना जाता है, तो वो ब्रह्मपुत्र नदी को जाना जाता है। ये सारी जानकारी आपको पता होना चाहिए। अगला अगला प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ चौरासी की भोपाल गैस त्रासदी निम्न में से किस गैस के रिसाव के कारण हुई थी? यहाँ पर किस लिखा हुआ है ना, किस गैस के रिसाव के कारण हुई थी। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, काफी बार और सभी टेट एग्जाम में पूछा गया है और यूपी टेट में पांच से छह बार ये प्रश्न पूछा गया है। मिथाइल आइसोसाइनाइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, मीथेन है या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड है। सभी को इसका आंसर पता होगा। कौन सी गैस है जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, है ना, वो रिसाव कौन सी गैस हुई थी उसके बारे में आपको बताना है। तो उस गैस का नाम है मिथाइल आइसोसाइनाइड। कौन सी गैस है? Methyl isocyanide. यहाँ पर वर्ष के साथ साथ यदि आपसे तारीख पूछे तो वो है तीन दिसंबर, तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी, है ना। कहीं कहीं चार दिसंबर भी दे रखा होता है, तीन और चार आपको याद रखना है। ये इस दिन भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, गैस का रिसाव हुआ था मिथाइल आइसोसाइनाइड, और इसकी वजह से काफी लोगों की जान भी गई थी, है ना। यहाँ पर सारी चीजें लिखी हुई है। तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल गैस त्रासदी मिसाइल आइसोसाइनाइड गैस के रिसाव के कारण हुआ था और इस रिसाव के कारण लगभग पंद्रह से बीस हजार लोगों की मृत्यु हो गई थी, है ना। ध्यान रखिएगा, भोपाल में हुआ था। आगे बात करेंगे बारहवें प्रश्न की, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया था, कब किया गया था? यह भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, यह भी काफी बार पूछा गया है, चार से पांच बार आपके यूपीटेट एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। उन्नीस सौ बहत्तर में, तिहत्तर में, इक्यासी में या फिर पचासी में। सभी को पता होगा इसके बारे में, काफी बार आपने पढ़ा होगा कि ये जो प्रोजेक्ट भारत में जो प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ हुआ था ये उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ तिहत्तर। थोड़ी सी जानकारी इसकी रखी मैंने कि भारत सरकार ने अप्रैल में, कब? अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को भारत में बाघों की लगातार घटती आबादी को बचाने के उद्देश्य से प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की थी। यहाँ पर उद्देश्य पूछे तो किस उद्देश्य से की थी? भारत में बाघों की लगातार घटती आबादी को बचाने के उद्देश्य से प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की थी। कब की थी? उन्नीस सौ तिहत्तर में की थी। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर में। अब बात करते हैं कहां पर की गई थी और कौन से नेशनल पार्क में की गई थी। तो ये की गई थी उत्तराखंड में। उत्तराखंड के कौन से नेशनल पार्क में? जिम कार्बेट नेशनल पार्क में, जो कि <coughs> सॉरी जो कि भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान पूछा गया है। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दो से तीन बार प्रश्न पूछा गया, भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, इसका नया नाम क्या है, पुराना नाम क्या है, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है। तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है ना, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना याद रखिएगा किसकी, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छत्तीस में, ये याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है। ये उत्तराखंड के कौन से जिले में स्थित है? तो याद रखिएगा जो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है ये उत्तराखंड के नैनीताल जिले में स्थित है। कहां पर है? नैनीताल जिले में स्थित है। इसका पुराना नाम पूछा जाता है और पूछा भी गया है, जिम कार्बेट नेशनल पार्क का पुराना नाम क्या है, जो कि भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है, इसका नाम होगा हेली नेशनल पार्क। पहले क्या नाम था इसका? हेली नेशनल पार्क था, उसके बाद में जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान इसको कर दिया गया। तो ये सारी जानकारी आपको पता होना चाहिए। अगला अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सागर यूरोप को अफ्रीका से, देखिए यहाँ पर यूरोप को अफ्रीका से कौन अलग करता है यह पूछा गया। कौन सा सागर है? लाल सागर है, काला सागर है, अरब सागर है या फिर भूमध्य सागर है। आपको सागर का नाम बताना है जो कि यूरोप को अफ्रीका से अलग करता है। तो उस सागर का नाम है भूमध्य सागर। भूमध्य सागर यूरोप को अफ्रीका से अलग करता है। फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। जैसे कि लिखा हुआ है कि भूमध्य सागर यूरोप और अफ्रीका को अलग करता है। साथ में आपको पता होना चाहिए कि कौन सी जल संधि है जो भूमध्य सागर को अंटार्कटिक महासागर से जोड़ती है, तो वह जिब्राल्टर जल संधि है ना। जिब्राल्टर जल संधि जो है ये भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। और यूरोप में, यदि यूरोप में जिब्राल्टर और स्पेन को अफ्रीका में मोरक्को से अलग करती है, इस बात का भी आपको ध्यान में रखना है ना। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा आपका? भूमध्य सागर होगा। चलिए अगला प्रश्न है आपका अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस। ये प्रश्न भी काफी पूछा गया है, ओजोन दिवस के बारे में पूछा गया है, दिवस के बारे में एक दो प्रश्न पूछे जाते हैं आपके यूपीटेट एग्जाम में। तो कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को, 22 अप्रैल को, 22 मार्च को या फिर 16 अक्टूबर को। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? सभी को पता होगा, सरल सा प्रश्न है। ये मनाया जाता है 16 सितंबर को, है ना। अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। साथ में ओजोन परत के संरक्षण के लिए क्यों मनाया जाता है? ओजोन परत के संरक्षण के लिए मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय दिवस 16 सितंबर को, है ना। और ओजोन परत के बारे में हम देखें तो ओजोन परत सूर्य के हानिकारक पराबैंगनी किरणें, जिसके बारे में आपको सभी को पता है, इसको सीमित करने करके पृथ्वी की रक्षा करने के लिए ये जो ओजोन परत है ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। साथ में इसे कब घोषित किया गया था? सोलह सोलह सितंबर को विश्व ओजोन दिवस, तो ये किया गया था दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में। दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस के रूप में घोषित किया था, है ना। कब? 16 सितंबर, है ना, उन्नीस सौ चौरानवे में, याद रखना है। आगे हम बात करेंगे, थोड़ी सी और जानकारी इसके बारे में दे देते हैं ओजोन परत के बारे में। जो ओजोन परत के संरक्षण के लिए कौन सा समझौता, देखिए पूछा जाता है प्रोटोकॉल के बारे में पूछा जाता है कौन सा प्रोटोकॉल है ओजोन परत के संरक्षण के लिए इंपोर्टेंट है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ये भी पूछा गया है आपके यूपीटेट यूपीटेट एग्जाम में, है ना। ओजोन परत के संरक्षण के लिए कौन सा प्रोटोकॉल जिम्मेदार होगा? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, यही सारा देखरेख इसका करता है ना। ओजोन परत समताप मंडल में मौजूद है, ये इंपोर्टेंट पूछा जाता है कि जो ओजोन परत है वो कौन से मंडल में है, कौन सी परत में है, तो समताप मंडल में है ना, जो पृथ्वी की सतह से 10 से 50 किलोमीटर ऊपर की परत है। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे जब समताप मंडल वगैरह और भी आपके जो वायुमंडल है, समताप मंडल है, है ना, महामंडल है, ये सारी जानकारी आगे हम देंगे। ये प्रश्न मैंने रखा है एक। तो अगला प्रश्न है अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है, ये भी इंपोर्टेंट काफी बार पूछा गया है। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को, 22 अप्रैल को, 22 मार्च को, है ना, या फिर 16 अक्टूबर को। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? सभी को पता है कि 16 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? ओजोन परत के संरक्षण के लिए। लिखा हुआ है ओजोन परत के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। 16 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। साथ में ओजोन परत के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जो ओजोन परत होती है सूर्य के हानिकारक पराबैंगनी किरणों को सीमित करके पृथ्वी की रक्षा के लिए जो ओजोन परत होती है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। सबसे पहले कब घोषित किया गया था इसको? तो दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस के रूप में घोषित किया था। कब किया था?
दिसंबर में, सॉरी सितंबर में, दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में किया था, है ना। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर सन आपको ध्यान में रखना है। साथ में और थोड़ी सी जानकारी देंगे। यहाँ पर प्रोटोकॉल के बारे में पूछा जाता है कि ओजोन परत के संरक्षण के लिए कौन सा समझौता या फिर कौन सा प्रोटोकॉल बनाया गया था, तो आपको पता होना चाहिए वो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है ना। कौन सा प्रोटोकॉल है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है, काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। और जो ये ओजोन परत है ये कौन से मंडल में मौजूद होती है, तो समताप मंडल में, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। ओजोन परत कौन से मंडल में मौजूद होती है, तो ये समताप मंडल में मौजूद हो, मौजूद होती है। और जो समताप मंडल है ये पृथ्वी की सतह से 10 से 50 किलोमीटर ऊपर की परत होती है समताप मंडल की। इसके बारे में हम और जानकारी आपको देंगे। सबसे पहले हम इस प्रश्न के बारे में जान लेते हैं। देखिए, दक्षिण ध्रुव अंटार्कटिका में ओजोन का क्षरण सबसे अधिक होता है। पूछा जाता है कि वो कौन सा ध्रुव है जिसमें ओजोन का संरक्षण जो क्षरण है वो सबसे अधिक होता है, तो वो आपका है दक्षिणी ध्रुव यानी कि अंटार्कटिका, है ना। इंपोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, आईएमपी प्रश्न है। ओजोन का क्षरण सबसे अधिक किसमें होता है, तो ये दक्षिणी ध्रुव या फिर अंटार्कटिका में होता है। और तीन विकल्प आपने देखे थे जिसमें 22 अप्रैल था, 22 मार्च था, 16 अक्टूबर था। तो 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है और 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। इन तीनों के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है, किसी खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी होते हैं। खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी कौन होते हैं? प्राथमिक उत्पादक होते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं या फिर अपघटनकर्ता होते हैं। किसी खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी कौन होते हैं, इसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए, शाकाहारी कौन होते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं ना, उत्पादक नहीं होते। उत्पादक कौन होते हैं? प्राथमिक उत्पादक ये प्रकाश संश्लेषण की मदद से अपने स्वयं का भोजन का उत्पादन करते हैं, इसे ही क्या कहते हैं? प्राथमिक उत्पादक कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर हम जाने तो पेड़ पौधे जो होते हैं वो प्राथमिक उत्पादक के अंतर्गत आते हैं। आगे हम एक एक करके इन चारों के बारे में आपको जानकारी देंगे। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले प्राथमिक उपभोक्ता के बारे में हम देख लेते हैं। ये क्या होते हैं? शाकाहारी जानवर होते हैं जिनका पोषण सीधे पौधों के उत्पादों पर आधारित होता है। उदाहरण में जो गाय होते हैं, हिरण, टिड्डे, छोटे कीड़े मकोड़े, सभी प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। यानी कह सकते हैं जो शाकाहारी होते हैं वो सभी जानवर प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। अब प्राथमिक उत्पादक, याद रखिएगा, प्राथमिक उत्पादक और प्राथमिक उपभोक्ता दोनों ही अलग अलग हैं। ये प्रकाश संश्लेषण की मदद से अपने स्वयं के भोजन का उत्पादन करते हैं। जैसे कि जो पेड़ पौधे होते हैं ये प्राथमिक उत्पादक के अंतर्गत आते हैं। साथ में माध्यमिक उपभोक्ता जो होते हैं यानी कि द्वितीयक उपभोक्ता, इसको माध्यमिक उपभोक्ता कह सकते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता कह सकते हैं। ये आपके मांसाहारी होते हैं, यानी कि मांस को खाते हैं, ये शाकाहारी नहीं होते हैं। जैसे कि छोटे पक्षी होते हैं, भेड़िए होते हैं, है ना, और आपके शेर होते हैं, है ना, ये सारे मांसाहारी जानवर होते हैं। ये मांस को खाते हैं ना, जो मांस को खाते हैं वो मांसाहारी जानवर होते हैं और द्वितीय उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। तृतीयक उपभोक्ता कौन होते हैं? जो तृतीयक उपभोक्ता होते हैं वो भी मांसाहारी होते हैं, लेकिन वे द्वितीयक उपभोक्ता को खाते हैं, यानी कि वो इनको खाते हैं, है ना। जो द्वितीयक उपभोक्ता को खाते हैं वही तृतीयक उपभोक्ता होते हैं, यानी कि कह सकते हैं कि उदाहरण के तौर पर जो द्वितीयक उपभोक्ता है इसमें हम ले लेते हैं मेंढक को, है ना, मेंढक भी मांसाहारी है, और यहाँ पर ले लेते हैं सांप, उदाहरण है ना, उदाहरण मैंने यहाँ पर लिखा नहीं, सांप ले लेते हैं। देखिए यहाँ थोड़ा सा हम इसको इससे समझते हैं प्राथमिक उपभोक्ता से। देखिए प्राथमिक जो उपभोक्ता है वो किसको खाता है? प्राथमिक उपभोक्ता आपका खाता है पेड़ पौधे को, है ना। और प्राथमिक उपभोक्ता को कौन खाते हैं आपका? जो द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं। और द्वितीयक उपभोक्ता को कौन खाते हैं आपका? तृतीयक उपभोक्ता, यानी कि सांप मेंढक को खाएगा, मेंढक आपका टिड्डे विड्डे को खाता है, वो टिड्डे विड्डे जो भी है पेड़ पौधे यानी कि घास फूस को खाता है ना। इस प्रकार से जो खाद्य श्रृंखला होती है इस प्रकार से चलती है। आगे हम इस पर विशेष चर्चा करेंगे वीडियो के माध्यम से, तो ये थोड़ा सी मैंने जानकारी दी थी जिसके माध्यम से आप समझ सकते हैं। उसके बाद आता आपका अपघटक। ये जीव जो मृत पदार्थ होते हैं या अपशिष्ट उत्पादक होते हैं उसको अपघटन के माध्यम से उनको तोड़ते हैं और खाते हैं, जैसे जीवाणु और कवक होते हैं, ये किस पे आधारित होते हैं, किस पे किसको खाते हैं? अपघटक यानी कि जो मृत जीव होते हैं, मृत पदार्थ होते हैं या फिर जो अपशिष्ट उत्पादक होते हैं उनको ये अपघटन के माध्यम से तोड़ते हैं और खाते हैं ना, उसको अपघटक कहते हैं। तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में कौन सी संस्था वन्यजीव संरक्षण के प्रति समर्पित है? वन्यजीव संरक्षण के प्रति समर्पित कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, इसके बारे में आपको बताना है। UNFPA है, UNDP है, UNESCO है यानी कि यूनेस्को है, या फिर WHO है, है ना। इनके सारे सारी जानकारी मैं एक एक करके दूंगा। सबसे पहले आंसर जान लेते हैं, इसका सही आंसर क्या होगा। वो कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो कि संस्था जो वन्यजीव संरक्षण के प्रति समर्पित है, तो वो होगी आपकी इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये प्रश्न आपके यूपीटेट एग्जाम में पूछा गया है और इसका एक नंबर आपको दिया हुआ था क्योंकि ये चारों ही विकल्प गलत है, है ना। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका आई यू आई यू सी ए, है ना। आई यू सी एन यानी कि International Union for Conservation of Nature, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ, है ना। ये जो संस्था है ये वन्यजीव संरक्षण के प्रति समर्पित है, ना कि आपकी पहली वाली, ना ही दूसरी वाली, ना ही तीसरी वाली, ना ही चौथी वाली, है ना। ये आपके चारों विकल्प गलत थे, इसका एक नंबर आपको मिला था। आई यू सी एन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। एक एक करके मैं जानकारी दूंगा, ध्यान से सुनिएगा। देखिए जैसे कि यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि विकल्प में दिए गए सभी विकल्प गलत है, इनमें से कोई भी संस्था वन्यजीव संरक्षण से संबंधित नहीं है। कौन है वन्यजीव संरक्षण से संबंधित आपका आई यू सी एन। इसका पूरा नाम क्या है? जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, International Union for Conservation of Nature, है ना, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ इसको हिंदी में कहते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 5 अक्टूबर 1948 को। कब हुई थी? 5 अक्टूबर 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। इसके मुख्यालय की बात करें तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड में है और स्विट्जरलैंड में ग्लैंड शहर में है। याद रखिएगा इसका मुख्यालय कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में है। और इसका उद्देश्य पूछे कि आई आईयूसीएन का उद्देश्य क्या होता है? तो ये दुनिया भर में स्वास्थ्य समस्याओं पर नजर रखती है और उन्हें सुलझाने में मदद करना होता है इसका, और दुनिया में स्वास्थ्य संबंधी रुझानों की निगरानी और आकलन करना भी इसका उद्देश्य होता है आईयूसीएन का, है ना। तो यहाँ पर जितने भी मैं यहाँ यहाँ आपको संस्था बताऊंगा उसकी सारी जानकारी दूंगा एक एक करके, है ना। आपने पहला विकल्प देखा होगा, पहले विकल्प में था यूएनएफपीए। ये क्या होता है, इसका पूरा नाम क्या है आप देख सकते हैं, United Nation Fund for Population Activities, है ना, ये इसका पूरा नाम होता है। हिंदी में कहते हैं जनसंख्या गतिविधियों के लिए संयुक्त राष्ट्र कोष। अब वर्तमान में इसका नाम बदल दिया गया है और इसका नाम क्या है वर्तमान में, यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष, उसको छोटा कर दिया है, है ना। इसका नाम क्या कर दिया गया है अब, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष यानी कि यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड कर दिया गया है। और इसकी स्थापना कब हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में, 1969 में। इसका पूरा नाम आपको पता होना चाहिए, है ना। इसका पूरा नाम यदि आपसे यूएनपीएफ का नाम पूछे तो आपको ये आंसर देना है, यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड। लेकिन पूरा नाम पूछे कि यूएनएफपीए का पूरा नाम क्या है तो United Nation Fund for Population Activities होगा, है ना। ये आपको ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी आपकी उन्नीस सौ उनहत्तर में, नाइनटीन, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका मुख्यालय आपका न्यूयॉर्क में। कहाँ पर है, न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। आगे हम बात करें तो संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष नाम दिया गया, लेकिन इसका संक्षिप्त नाम क्या है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, इसकी जानकारी आपको दे चुका हूं, है ना, यूएनएफपीए है। और इसका उद्देश्य क्या है, है ना, इसका उद्देश्य जानना आपको जरूरी है। महिला, पुरुष और बच्चे के अधिकार, स्वास्थ्य और समान अवसर के आनंदमय जीवन को बढ़ावा देना होता है। महिला, पुरुष और बच्चे के अधिकार से संबंधित यानी कि स्वास्थ्य और समान अवसर के आनंदमय जीवन को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य होता है। ये आ, जो वन्यजीव संरक्षण से संबंधित ये आपको कहीं से कहीं तक नहीं लग रहा है, इसलिए पहला वाला आपका विकल्प गलत था, जैसा कि मैंने आपको बताया था। विकल्प जो प्रश्न है उसमें क्या पूछा गया था, उस संस्था के बारे में आपको बताना था जो वन्यजीव संरक्षण के प्रति समर्पित है या वन्यजीव संरक्षण के लिए समर्पित नहीं है। तो इसका उद्देश्य आपको पता होना चाहिए। आगे हम दूसरे विकल्प की बात करें तो दूसरे विकल्प में था आपका यूएनडीपी। क्या था, यूएनडीपी। इसका पूरा नाम क्या है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, है ना, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम इसका पूरा नाम है। इसकी स्थापना कब हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी 22 नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ में। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है और इसका उद्देश्य क्या है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम एवं अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो ग्रह की रक्षा करते हुए गरीबी उन्मूलन के लिए काम करती है। किसके लिए, गरीबी उन्मूलन के लिए काम करती हैं। तो ये इसका उद्देश्य भी किसी भी प्रकार से वन्यजीव संरक्षण के प्रति समर्पित नहीं है, इसका कार्य है गरीबी उन्मूलन के लिए काम करना, है ना। अब बात करते हैं तीसरे विकल्प की, यूनेस्को, यूएनईएससीओ। इसका पूरा नाम क्या है, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, United Nation Education scientific and culture organisation, ये इसका पूरा नाम है। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, है ना, इसका पूरा नाम आपको पता होना चाहिए यूनेस्को का। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस, नाइनटीन फोर्टी फाइव में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय होगा आपका पेरिस, फ्रांस में। और यूनेस्को के सदस्य, सदस्य देश कितने हैं? तो एक सौ पंचानवे है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, यूनेस्को के जो सदस्य देशों की संख्या कितनी होगी वो एक सौ पंचानवे होगी। और इसका उद्देश्य क्या होगा? तो इसका उद्देश्य शिक्षा, प्रकृति तथा समाज विज्ञान, संस्कृति तथा संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना, अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना इसका मुख्य उद्देश्य है। इसका भी जो मुख्य उद्देश्य है वो जो वन्यजीव संरक्षण के प्रति समर्पित नहीं है, तो ये वाला विकल्प भी आपका गलत होगा। डब्ल्यू एच ओ के बारे में तो आपको पता ही है, फिर भी जान लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन इसका पूरा नाम है। और इसकी स्थापना हुई थी सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। स्थापना आपको पता होना चाहिए सभी की, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय का, मुख्यालय के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। इसका उद्देश्य क्या है? दुनिया भर में स्वास्थ्य समस्याओं पर नजर रखना और उन्हें सुलझाने में मदद करना। जैसे कि अभी कोरोना हुआ था तो इसी के देखरेख में सारी चीजें हुई थी, है ना। इसका उद्देश्य यही है, दुनिया भर में स्वास्थ्य समस्याओं पर नजर रखना, उन्हें सुलझाने में मदद करना। तो ये भी आपका जो संस्था है वन्यजीव संरक्षण के प्रति समर्पित नहीं है, तो चारों विकल्प आपके गलत होंगे। सही मैंने आपको शुरू में बताया था आई यू सी एन होगा। चारों के बारे में आपको जानकारी दे चुका हूं। चलिए अगला प्रश्न है, फूलों की घाटी स्थित है कहां पर है? जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, सिक्किम में या फिर उत्तराखंड में? फूलों की घाटी कहां पर स्थित है यह आपको बताना है। वो सबसे सरल और काफी इंपोर्टेंट है, ये प्रश्न भी दो से तीन बार पूछा गया है। तो जो फूलों की घाटी है ये कहां पर है? उत्तराखंड में, सॉरी उत्तराखंड में स्थित है। कहां पर है? उत्तराखंड के चमोली चित्तौड़गढ़ जिलों में स्थित है। कहां पर? चित्तौड़ा, चित्तौड़गढ़, चित्तौरा। अगला प्रश्न है, फूलों की घाटी स्थित है कहां पर है? यह प्रश्न भी दो से तीन बार पूछा गया है। फूलों की घाटी कहां पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, सिक्किम में या फिर उत्तराखंड में? सभी को पता है कि जो फूलों की घाटी है ये उत्तराखंड में स्थित है। कहां पर है? उत्तराखंड में स्थित है फूलों की घाटी। आगे हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। फूलों की घाटी उत्तराखंड के चमोली पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। कहाँ पर है? उत्तराखंड के चमोली पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। फूलों की घाटी एक राष्ट्रीय पार्क है। क्या है? फूलों की घाटी एक राष्ट्रीय पार्क है जो उत्तराखंड के पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में स्थित है या फिर उत्तराखंड के चमोली पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। यूनेस्को ने इस विश्व धरोहर स्थल के रूप में घोषित किया है। किसे? फूलों की घाटी को। याद रखिएगा, यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर स्थल के रूप में भी घोषित किया है। साथ में सर्वप्रथम इस घाटी का पता ब्रिटिश पर्वतारोही फ्रैंक एस स्मिथ एवं आर एल होल्डसवर्थ ने लगाया था। किसके द्वारा इस घाटी का पता लगाया गया यदि सर्वप्रथम पूछे तो ये ब्रिटिश पर्वतारोही थे जिसका नाम था फ्रैंक एस स्मिथ एवं आर एल होल्डसवर्थ, है ना, नाम आपको पता होना चाहिए। और यहाँ 500 से अधिक फूलों की प्रजाति पाई जाती है। इस, इस घाटी में 500 से अधिक फूलों की प्रजाति पाई जाती है, याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे हम बात करेंगे अगले प्रश्न की, सूर्य से निकटतम ग्रह कौन सा है? सूर्य के निकटतम ग्रह पूछा गया है। मंगल, बृहस्पति, शुक्र या फिर बुध। सभी को पता है क्या होगा, बुध। सूर्य से निकटतम ग्रह कौन सा होगा? बुध होगा। सबसे छोटा ग्रह कौन सा होगा? बुध होगा, है ना। धीरे धीरे सारी जानकारी आपको देंगे। देखिए, सबसे छोटा ग्रह और सूर्य के निकटतम ग्रह कौन सा, सबसे छोटा ग्रह पूछे या फिर सूर्य के निकटतम ग्रह पूछे कौन सा होगा, सही आंसर आपका बुध होगा, है ना। सौर मंडल के ग्रहों की संख्या कितनी है? आठ है। कितनी है? आठ है। अब वो आठ कौन कौन से हैं? सूर्य से दूरी के क्रम में है, यानी कि निकटतम ग्रह कौन सा है? बुध है, उसके बाद आपका शुक्र है, उसके बाद आपका पृथ्वी है, उसके बाद आपका मंगल है, उसके बाद आपका बृहस्पति, उसके बाद शनि है, उसके बाद यूरेनस है और उसके बाद नेपच्यून है। यदि पूछे सूर्य सबसे निकटतम ना पूछते हो, सबसे दूर पूछे तो वो कौन सा होगा आपका? नेपच्यून ग्रह होगा, और साथ में पास में कौन सा होगा? बुध होगा, है ना। इस प्रकार से भी आप याद कर सकते हैं ये आठों ग्रह को। इसे सूर्य की परिक्रमा करने में लगभग कितने दिन लगते हैं? मात्र अट्ठासी दिन। कितने दिन? मात्र अट्ठासी दिन लगते हैं, इसलिए इसे तेज ग्रह भी कहते हैं। यदि पूछा जाए कि तेज ग्रह किसे कहते हैं तो वो बुध को कहते हैं। किसे कहते हैं? बुध को कहते हैं। और अपने अक्ष पर घूर्णन कितने दिनों में वह पूरा करता है? तो ये फिफ्टी नाइन, उनसाठ दिनों में, है ना। सूर्य की परिक्रमा अट्ठासी दिन में और अपने अक्ष पर घूर्णन उनसाठ दिन में ये पूरा करता है, ये आपको जानकारी होना चाहिए। और यह सबसे छोटा ग्रह है जिसका अपना कोई उपग्रह नहीं है। यदि पूछे कि किसका अपना कोई उपग्रह नहीं है तो वो आपका बुध होगा, है ना। यदि पृथ्वी के निकटतम ग्रह पूछे, जैसे कि यहाँ पर सूर्य के निकटतम ग्रह के बारे में पूछा था तो वो आपका बुध था, लेकिन पृथ्वी के निकटतम ग्रह के बारे में पूछे तो वो कौन सा ग्रह होगा? आपका शुक्र होगा। कौन सा होगा? शुक्र पृथ्वी के निकटतम ग्रह है। अगला प्रश्न है, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? न्यूयॉर्क में है, सिडनी में है, एम्स्टर्डम में है या फिर नागासाकी में है? ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पर है यह आपको बताना है। तो आपका सही आंसर होगा ये एम्स्टर्डम में। कहाँ पर है? एम्स्टर्डम, जो कि नीदरलैंड में स्थित है, है ना। तो तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रीन पीस का जो मुख्यालय है एम्स्टर्डम यानी कि नीदरलैंड में स्थित है। और इसका लक्ष्य क्या है? तो इसका लक्ष्य है पृथ्वी की अपनी गतिविधि में जीवन का पोषण करने की क्षमता सुनिश्चित करना। और इसकी स्थापना की बात करें कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना उन्नीस में कनाडा के वैनकूवर में हुई थी। कहाँ पर? 1971 में कनाडा के वैनकूवर में हुई थी। यहाँ पर इसके लक्ष्य के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। पृथ्वी की अपनी विविधता में जीवन का पोषण करने की क्षमता सुनिश्चित करता है ये, ये इसका लक्ष्य होता है। स्थापना 1971 में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? कनाडा के वैनकूवर में हुई थी, है ना। ये सारी जानकारी आपको पता होना चाहिए। मुख्यालय आपको बता दिया, एम्स्टर्डम, नीदरलैंड। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? फिर से यहाँ पर दिवस पूछा गया और दिवस काफी पूछे गए हैं। इस पर भी एक प्रॉपरली वीडियो बनाया है मैंने। क्या कहा आपसे, हर टॉपिक पर वीडियो बनाया है। जो आपके 2011 से 22 तक जो प्रश्न पूछे गए थे उसके हर एक टॉपिक को लिया गया है। जैसे कि पर्यावरण दिवस में उदाहरण तौर पर देखें तो पर्यावरण दिवस के जितने भी प्रश्न पूछे गए थे वो सारे प्रश्न एक ही वीडियो में आपको मिलेंगे। संविधान, भारतीय संविधान की बात करें तो उसके अलग एक वीडियो बनाया है, और भी टॉपिक जो निकल के आते हैं वो सारे टॉपिक आपको अलग अलग मिलेंगे। उसकी प्लेलिस्ट हमने बना रखी है, उसको भी देख लीजिएगा, है ना। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, सरल सा है, सभी को पता है। और ये प्रश्न सबसे ज्यादा बार पूछा गया है, सबसे ज्यादा। सभी पेपर की हम बात करें, यानी टेट पेपर की बात करें तो ये पूछा गया है सात बार, लगभग सात बार। एक वीडियो मैंने बनाया था, सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे गए हैं कौन कौन से हैं, उस पर मैंने वीडियो बनाया था, तो सबसे ज्यादा बार सात बार पूछा गया है वो यही प्रश्न है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को, सोलह सितंबर को, पांच जून को या फिर ग्यारह जुलाई को। सभी को पता है कि पांच जून को, है ना, विश्व पर्यावरण दिवस पांच जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? पांच जून को मनाया जाता है आपका विश्व पर्यावरण दिवस। साथ में आपको पता होना चाहिए कि 5 जून 1973 को पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। पहला विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है और पूछा भी गया है। सन आपको दे देते हैं 1973, आपको याद रखना है ना, 5 जून 1973। जैसे कि चार विकल्प थे, चार विकल्प के बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। 5 जून को जैसे कि बताया कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस मनाया जाता है। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस, इसके बारे में आपको बता चुका हूँ। 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। जितने भी यहाँ पर आ, उप, आ, जो विकल्प दिए हुए हैं उनके बारे में भी हम आपको साथ में जानकारी देते चलेंगे, है ना। तो आपको ये जो आ, मैं आपको दिवस बता रहा हूँ उनके बारे में भी पता होना चाहिए। अगला प्रश्न है, एम एस स्वामीनाथन एक क्या थे? पत्रकार थे, कृषि वैज्ञानिक थे, पारिस्थितिकी वैज्ञानिक थे या फिर पक्षी वैज्ञानिक थे? एम एस स्वामीनाथन क्या थे? तो इसका सही आंसर होगा आपका, ये एक कृषि वैज्ञानिक थे, है ना। एम एस स्वामीनाथन क्या थे? एक कृषि वैज्ञानिक थे। क्या थे? कृषि वैज्ञानिक, है ना। यहाँ पर लिखा हुआ है एम एस स्वामीनाथन एक कृषि वैज्ञानिक थे और स्वामीनाथन ने एक कार्यक्रम की शुरुआत की थी जिसके तहत गरीबी किसानों के खेतों में गेहूं और चावल के पौधों की उच्च उपज किस्में लगाई गई। क्या आ, क्या किया गया?
गरीब किसानों के खेतों में गेहूं और चावल के पौधों की उच्च उपज किस्में लगाई गई। भारत में इनको हरित क्रांति का जनक भी कहा जाता है। याद रखिएगा, हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो स्वामीनाथन को कहा जाता है। ये नोट कर लीजिएगा, इंपोर्टेंट है। उन्होंने भारतीय खेतों में मैक्सिकन सेमी ड्वार्फ गेहूं के पौधों को पेश करने में मदद की, है ना। यदि इन पौधों के बारे में पूछे, वैसे पूछा नहीं जाता है, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है, वायुमंडल का प्रथम सॉरी प्रमुख स्तर जो पृथ्वी तल के नजदीक है। वायुमंडल का प्रमुख स्तर आपको बताना है जो पृथ्वी तल के नजदीक है। समताप मंडल है, क्षोभ मंडल है, मध्य मंडल है या फिर आयन मंडल है। पृथ्वी तल के नजदीक कौन सा स्तर है या फिर मंडल है, उसके बारे में आपको बताना है। यह भी सरल सा प्रश्न है। देखिए जितने भी मंडल है या फिर स्तर है उनके बारे में एक एक करके आपको बताऊंगा, सारी जानकारी आपको इस प्रश्न के माध्यम से मिल जाएगी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका क्षोभ मंडल। जो क्षोभ मंडल है ये पृथ्वी तल के नजदीक है, है ना। तो बी वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए देखिए, क्षोभ मंडल वायुमंडल का प्रमुख स्तर है जो पृथ्वी तल के नजदीक है। वायुमंडल की हम बात करें कि वायुमंडल किसे कहते हैं, तो पृथ्वी के चारों ओर जितने स्थान में वायु रहती है उस गैसीय आवरण को क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं। और वायुमंडल में जो गैस प्रमुख है, ये चारों गैस प्रमुख है, और भी गैसें पाई जाती है, लेकिन जो प्रमुख गैस है उसमें नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, आर्गन है और कार्बन डाइऑक्साइड है। सबसे ज़्यादा वायुमंडल में पाई जाने वाली गैस पूछा जाता है वो कौन सी है? नाइट्रोजन है, अठहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत, कहीं कहीं मोटा मोटे तौर पर अठहत्तर प्रतिशत भी दे रखा होता है, तो वो भी आपका करेक्ट होगा, है ना। तो नाइट्रोजन गैस सबसे ज़्यादा पाई जाती है वायुमंडल में, उस, उसके बाद में ऑक्सीजन पाई जाती है, कितना प्रतिशत? बीस दशमलव नौ, कहीं कहीं बीस प्रतिशत भी दे दिया होता है, कहीं कहीं इक्कीस प्रतिशत भी दिया होता है ना। तो बीस दशमलव नौ आपका ऑक्सीजन होगा। आर्गन जो पाया जाता है वो आपका जीरो दशमलव नौ तीन पाया जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा होती है वो जीरो दशमलव जीरो थ्री होती है। तो जो प्रमुख गैस है वो चार है। सबसे अधिक के बारे में पूछे तो आपको पता होना चाहिए नाइट्रोजन है, है ना। अब बात करते हैं वायुमंडल को पांच विभिन्न परतों में विभाजित किया गया है। कितने परतों में? पांच परतों में। पहली परत है आपकी क्षोभ मंडल, उसके बाद है समताप मंडल, उसके बाद है मध्य मंडल और उसके बाद है ताप मंडल और सबसे लास्ट में है आपका बाह्यमंडल, है ना। तो एक एक करके इनके बारे में बताऊंगा, ध्यान से सुनिएगा। क्षोभ मंडल, सबसे पहले क्षोभ मंडल के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया सबसे नजदीक का जो मंडल है या फिर जो स्तर स्तर है वो कौन सा होगा? आपका क्षोभ मंडल होगा, है ना। या पृथ्वी की सतह का, के सबसे नजदीक होता है। साथ में यह पृथ्वी की सतह से शुरू होकर सात से बीस किलोमीटर की ऊंचाई तक जाता है। सात से बीस किलोमीटर की ऊंचाई तक ये जाता है और सभी मौसमी घटनाएं या बदलाव क्षोभ मंडल के भीतर होते हैं। पूछा जाता है कि सभी मौसमी घटनाएं या बदलाव कौन से स्तर में होता है या फिर कौन से मंडल में होता है, तो आपको पता होना चाहिए वो क्षोभ मंडल में होता है। इसको संवहन मंडल भी कहते हैं। किसे? संवहन मंडल भी कहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए वो क्षोभ मंडल को कहते हैं। चलिए अब बात करते हैं समताप मंडल की। देखिए समताप मंडल की जो ऊंचाई होती है 50 किलोमीटर तक फैली होती है। समताप मंडल की ऊपरी सीमा को क्या कहते हैं? स्ट्रेटोपोज कहते हैं। क्या कहते हैं? स्ट्रेटोपोज कहते हैं। पूछा जाता है, याद रखिएगा। इस मंडल में जल वाष्प, धूलकण आदि नहीं पाए जाते हैं। इसमें बादलों का अभाव होता है। यदि आपसे पूछे कि बादलों का अभाव कौन से मंडल में होता है, कौन से स्तर में होता है, तो वह है समताप मंडल, है ना। इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। आगे बात करें, ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है, है ना, जो कि इंपोर्टेंट है और बताया भी गया है थोड़ी देर पहले। ओजोन परत का जब प्रश्न आया था कि ओजोन परत किसमें पाई जाती है, तो समताप मंडल में पाई जाती है, इसलिए ओजोन मंडल भी कहा जाता है ना। ओजोन मंडल किसको कहा जाता है? समताप मंडल को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें ओजोन परत पाई जाती है। इस मंडल में ओजोन परत होती है जो सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषण करती है और उन्हें भूतल तक नहीं पहुंचने देती है तथा पृथ्वी को अधिक गर्म होने से बचाती है ना। इसके बारे में थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, पराबैंगनी किरणें के बारे में आपको सभी को पता होगा। आगे हम बात करेंगे मध्य मंडल के बारे में। देखिए मध्य मंडल यहाँ पृथ्वी की सतह से 50 किलोमीटर के ऊपर से शुरू होता है और पिचासी किलोमीटर तक फैला हुआ, 50 से पिचासी के बीच में ये फैला हुआ होता है। मध्यमंडल वायुमंडल परतों में सबसे ठंडा है, ठंडी है ना। सबसे ठंडी परत कौन सी है, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है, तो वो है आपका मध्यमंडल। आयन मंडल के बारे में बात करें तो आयन मंडल जो है वो 80 से या फिर पिचासी से 400 किलोमीटर तक पाया जाता है, 80 से 400, है ना। इसे ताप मंडल भी कहा जाता है। इस मंडल में तापमान तेजी से बढ़ता है, इसलिए इसे ताप मंडल भी कहा जाता है ना। आ, किसको? आयन मंडल को। आयन मंडल को ताप मंडल भी कहा जाता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। बहिर्मंडल या फिर बहामंडल, है ना, पांचवा यानी कि लास्ट। यह वायुमंडल के सबसे ऊपरी परत होती है। सबसे ऊपरी परत कौन सी होती है? बहामंडल होती है। बहिर्मंडल तापमान के शीर्ष से 1000 किलोमीटर तक फैला हुआ है ना। कितने किलोमीटर तक फैला हुआ है? शीर्ष से 1000 किलोमीटर तक फैला हुआ है। इसमें हाइड्रोजन व हीलियम गैसों की प्रधानता है। कौन से मंडल में, कौन से स्तर में हाइड्रोजन व हीलियम गैसों की प्रधानता है, तो वो है आपका बहिर्मंडल यानी कि बहामंडल, है ना। ये जो जानकारी मैंने दी है इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न है, wild life institute for India W I I कहाँ स्थित है? डब्ल्यू आई आई के बारे में पूछा गया है। इसका फुल फॉर्म भी यहाँ पर दे रखा है, wild life institute of India, है ना। डब्ल्यू आई आई ये कहाँ पर स्थित है, इसके बारे में पूछा गया है। क्या नई दिल्ली में है, कोयम्बटूर में है, अहमदाबाद में या फिर देहरादून में है, कहाँ पर है? तो ये जो होगा आपका देहरादून में है, है ना। कहाँ पर स्थित है wild life institute of India W I I? तो ये देहरादून में स्थित है। यहाँ पर मैं कुछ संस्था भी आपको बताऊंगा जो कि इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं। भारतीय वन्यजीव संस्था, एक एक करके हम इसके बारे में जानेंगे। डब्ल्यू आई आई, इसको हिंदी में क्या कहते हैं? भारतीय वन्यजीव संस्था कहते हैं। और इंग्लिश में आपको बता ही चुका हूँ, Wild life institute of India है ना, और इसकी स्थापना कब हुई थी? स्थापना सबसे ज्यादा पूछी जाती है, तो ये आ, आ, हुई थी इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में, और यहाँ देहरादून उत्तराखंड में स्थित है। कहाँ पर है? देहरादून उत्तराखंड में ये स्थित है। एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रशस्तित संस्था है जो वन्यजीव अनुसंधान और प्रबंधन में एक प्रशिक्षण कार्यक्रम, शैक्षणिक पाठ्यक्रम और सलाहकार प्रदान करता है ना। ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर में एक प्रशंसित संस्था है जो क्या करती है, जो वन्यजीव अनुसंधान और प्रबंधन में एक प्रशिक्षण कार्यक्रम, शैक्षणिक पाठ्यक्रम और सलाहकार प्रदान करता है आपका भारतीय वन्यजीव संस्था। इसे हम शॉर्टकट में कहें तो डब्ल्यू आई आई होगा। चलिए अब यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण संस्थाओं के बारे में बात करेंगे कि भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है, इसकी स्थापना कब हुई थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भारतीय वन अनुसंधान संस्थान की जो जो स्थापना है उन्नीस सौ छह में हुई थी और कहाँ पर स्थित है, देहरादून में है। भारतीय वन्यजीव अनुसंधान संस्थान ये देहरादून में है, इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। जो इंपोर्टेंट है उन्हीं को यहाँ पर रखा गया है ना। भारतीय वन संरक्षण केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये देहरादून में स्थित है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में हुई थी। भारतीय कृषि परिषद अनुसंधान परिषद केंद्र ये कहाँ पर है? तो ये नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी। पर्यावरण शिक्षा केंद्र जिसे सी ई ई भी कहा जाता है, सेंट्रल फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन है ना, ये इसके ये कहाँ पर स्थित है? तो ये अहमदाबाद में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। सलीम अली पक्षी विज्ञान ये भी पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है, तो ये कोयम्बटूर तमिलनाडु में स्थित है, उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना हुई थी। वन अनुवांशिकी एक एवं वृक्ष प्रजनन संस्थान ये कोयम्बटूर में है, ये उन्नीस सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना हुई थी। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में और इसकी स्थापना आपकी अठारह सौ पचहत्तर में हुई थी, है ना। ये जितने भी मैंने आपको संस्थान बताए हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है, इनमें से कौन भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश था? प्रथम मुख्य न्यायाधीश पूछा गया है, वर्तमान नहीं पूछा है ना, प्रथम पूछा गया है। तो क्या वो एम पतंजलि शास्त्री है, मेहर चंद्र महाजन है, हीरालाल जे कानिया है या फिर एस आर दास है? कौन है भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश? तो वो होंगे आपके हीरालाल जे कानिया, है ना। हीरालाल जे कानिया क्या है, ये प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। आगे इनके बारे में जानकारी देंगे, इनके कार्यकाल के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। देखिए सर हीरालाल जे कान जे की सुनसान कानिया इनका ये पूरा नाम था, है ना। भारत के ये प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। इनका कार्यकाल क्या था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से छह नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक इनका कार्यकाल रहा है। ये प्रथम मुख्य न्यायाधीश रहे हैं। और यदि भारत के पचासवें व वर्तमान में पूछे, भारत के वर्तमान में और ये पचासवें हैं, है ना, भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है अभी वर्तमान में, तो वो है धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। इनका कार्यालय जो है वो 9 नवंबर 2022 से शुरू हुआ है और अब तक चल रहा है, यानी कि वर्तमान में है और पचासवें है ना, अब तक पचासवें भारत में मुख्य न्यायाधीश बन चुके हैं, है ना। तो इनके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए अभी वर्तमान में कौन है, धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। कौन करता है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, तो इन्हें भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। इनकी जो उम्र होती है, इनका जो पद कब तक रहता है, तो पैंसठ वर्ष तक रहता है। इनकी उम्र पैंसठ वर्ष हो जाती है तो ये अपने सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो पैंसठ वर्ष इनकी उम्र अपने पद में रहती है ना। आगे हम बात करेंगे, वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया था 1960 में, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ बहत्तर में या फिर 1975 में। तो सॉरी, पहले हम आंसर इसको देखें, आंसर इसका देखेंगे। इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ बहत्तर। वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम पारित कब किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। जैसे कि यहाँ पर लिखा भी हुआ है, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 9 सितंबर 1972 को भारत की संसद द्वारा लागू किया गया था। किसके द्वारा लागू किया गया था? भारत की संसद द्वारा लागू किया गया था। यह अधिनियम पौधों और जानवरों की प्रजातियों के संरक्षण हेतु अधिनियमित किया गया है। किसके लिए अधिनियम बनाया गया है ये? तो पौधों और जानवरों की प्रजाति के संरक्षण हेतु बनाया गया है। कुछ प्रमुख अधिनियम और भी है, जैसे कि जैव विविधता अधिनियम 2002, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। यहाँ पर सन आपको ध्यान रखना है साथ में, है ना। सन के लिए ये सारे प्रमुख अधिनियम यहाँ पर लिखे गए हैं कि जैविक विविधता अधिनियम 2002 में पारित हुआ था, है ना, यह लागू हुआ था। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, वायु अधिनियम जिसे प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण भी कहते हैं, ये उन्नीस सौ इक्यासी है। वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी है। जल रोकथाम और प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौरा, उन्नीस सौ चौहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी फोर। ये जो पांच मैंने आपको प्रमुख अधिनियम बताए हैं ये इंपोर्टेंट है, इनको याद अच्छे से कर लीजिएगा, है ना। अगला प्रश्न है आपका, संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को अपनाया था। कब अपनाया था? 20 जनवरी 1950 को, 24 जनवरी 1950 को, 21 मई उन्नीस सौ उनचास को, 13 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को कब अपनाया था? इंपोर्टेंट प्रश्न है, आपको सभी को इसका पता होगा। यदि आपने भारतीय संविधान पर जो मैंने वीडियो बनाई उसको देखा होगा तो आप इसका आंसर आसानी से लगा सकते हैं। इसका सही आंसर होगा आपका 24 जनवरी 1950। संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को कब अपनाया था? 24 जनवरी 1950 को अपनाया था, है ना। संविधान सभा द्वारा 24 जनवरी 1950 को भारत के राष्ट्रगान को अपनाया गया था। इसे पहली बार कब गाया गया था? इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। इसको पहली बार 27 दिसंबर 1911 को, 1911 आपको याद रखना है, को आईएनसी यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। कहां पर? कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। और इसके रचयिता कौन है, किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये कवि रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया है, जो कि इंपोर्टेंट है। ये हमारा राष्ट्रीय गान है।
राष्ट्रीय गान है। राष्ट्रीय गीत के बारे में पूछे, राष्ट्रीय गीत के बारे में पूछे तो बंकिम चटर्जी द्वारा राष्ट्रीय गीत को लिखा गया है और राष्ट्रीय गान कवि रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखा गया है। और रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले गैर यूरोपियन थे, है ना, गैर यूरोपियन थे ये रविंद्रनाथ टैगोर जी, जो कि साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले गैर यूरोपियन थे। ये इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। साथ में आपको सभी को पता है कि राष्ट्रगान का जो गाने का समय है वो कितना समय में गाते हैं, लगभग बावन सेकंड में गाते हैं, समापन लगभग बावन सेकंड में होता है, है ना। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की कितने स्थानीय सदस्य हैं? यहाँ पर देखिए स्थानीय सदस्यों के बारे में पूछा गया, तीन, चार, पाँच, छह। तो सभी को पता है कि इसमें जो टोटल सदस्य होते हैं वो कितने होते, तो वो होते हैं पंद्रह, लेकिन दस जो होते हैं वो अस्थायी होते हैं, है ना, और स्थानीय जो होते हैं वो पांच होते हैं। सही आंसर क्या होगा आपका? टोटल पंद्रह होते हैं, जिसमें दस स्थायी होते हैं, अस्थायी होते हैं, स्थायी आपके पांच होते हैं। तो तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि इसमें पंद्रह सदस्य हैं, इसमें पंद्रह सदस्य होते हैं जिसमें पांच स्थायी सदस्य होते हैं, जबकि जो अन्य दस सदस्य होते हैं वो क्या होते हैं, अस्थायी सदस्य होते हैं, ना। पांच स्थायी सदस्य में कौन कौन से देश हैं? आपका अमेरिका है, ब्रिटेन है, चीन है, फ्रांस है और रूस है। इसमें पांच स्थायी सदस्यों में भारत का स्थान नहीं है। बाकी जो दस देश में वो यहाँ पर मैंने नहीं लिखे, जो इंपॉर्टेंट है वो पांच ही देश है, है ना, अमेरिका, ब्रिटेन, चीन, फ्रांस और रूस। संयुक्त राष्ट्र संगठन एन यू एन ओ है ना, यू एन ओ का सॉरी यू एन ओ का जो गठन है वो कब हुआ था? 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। कब हुआ था? 24 अक्टूबर 1945 का इसका गठन हुआ था। इसकी स्थापना अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में हुई थी। कहां पर? सैन फ्रांसिस्को में हुई थी। और संयुक्त राष्ट्र का जो मुख्यालय पूछा जाए तो मुख्यालय कहां पर है आपका? न्यूयॉर्क में है और संयुक्त राज्य अमेरिका में है, है ना। कहां पर है? न्यूयॉर्क में है, संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका मुख्यालय है। संयुक्त राष्ट्र संघ, इसका पूरा नाम आपको पता होना चाहिए, संयुक्त राष्ट्र संगठन एन यू एन ओ का, है ना। सॉरी, चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है सिल्वीकल्चर, सिल्वीकल्चर, सिल्वीकल्चर संबंधित है किससे है? वन एवं वन्य उत्पाद से है, सिल्क से है, पूफल से है या फिर उर्वरक से है। सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? सभी को पता होगा इसका आंसर। जो सिल्वीकल्चर कल्चर है ये आपका वन एवं वन्य उत्पाद से है। देखिए कभी कभी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं सिल्वीकल्चर में और सेरीकल्चर में। सेरीकल्चर अलग है और सिल्वीकल्चर कल्चर अलग है। इसके बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। सिल्वीकल्चर के अंतर्गत वन एवं वन्य सामग्री का उत्पादन किया जाता है। सेरीकल्चर में रेशम कीट का पालन किया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। हार्टिकल्चर की हम बात करें तो इसमें बागवानी, एपीकल्चर में मधुमक्खी पालन होता है, वर्मीकल्चर केचुआ पालन, एविकल्चर पक्षी पालन, है ना। इनके जो पांच ये मैंने यहाँ पर लिखे हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि सेरीकल्चर रेशम कीट का पालन होता है, इसमें हॉर्टिकल्चर में बागवानी, एपीकल्चर में मधुमक्खी पालन, वर्मीकल्चर में केचुआ पालन, एविकल्चर में पक्षी पालन, ये सारी जानकारी आपको पता होनी चाहिए। अगला अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जनपद में चंद्र प्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? देखिए यहाँ पर जनपद में पूछा गया है, कभी कभी जिले के बारे में पूछा जाता है कि कौन से जिले में है, कौन से राज्य में है, लेकिन यहाँ पर जनपद में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस जनपद में चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? लखीमपुर खीरी में है, चंदौली में है, लखनऊ में है या फिर वाराणसी में है? तो यहाँ पर सही आंसर होगा चंदौली में है। चंदौली जनपद में चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है, आपको पता होना चाहिए, है ना। ये सारी जानकारी यहाँ पर लिखी भी हुई है कि चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश राज्य के चंदौली जिले में स्थित है या फिर जनपद में स्थित है, है ना। इस अभ्यारण्य की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन में। कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। और ये किसके संरक्षण के लिए जाना जाता है? तो एशियाई शेरों के संरक्षण के लिए ये जाना जाता है, प्रसिद्ध है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, है ना। आगे बात करेंगे, किस देश में क्रिसमस का त्योहार गर्मियों में मनाया जाता है? किस देश में क्रिसमस का त्योहार गर्मियों में मनाया जाता है? ये भी इंपॉर्टेंट है, यूपीटेट एग्जाम में पूछा गया है। जापान, भारत, ऑस्ट्रेलिया या फिर अमेरिका। सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका ऑस्ट्रेलिया, है ना। ऑस्ट्रेलिया ऐसा देश है जिसमें जो क्रिसमस है, जो त्योहार है, वो गर्मियों में मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया क्या है, दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। आपने सुना होगा बाकी के जो सारे देश होते हैं वो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। कहाँ पर है? उत्तरी गोलार्ध में। लेकिन जो ऑस्ट्रेलिया है ये दक्षिण गोलार्ध में स्थित है, इसलिए क्रिसमस का जो त्योहार है वो गर्मियों में मनाया जाता है, या कह सकते हैं 25 दिसंबर को मनाया जाता है क्रिसमस ऑस्ट्रेलिया में। चलिए अब बात करेंगे गिर वन्यजीव अभ्यारण्य निम्न में से किस वन्य जीव का संरक्षण करता है? गिर वन्य जीव अभ्यारण्य हाथी का, सांप का, शेर, गेंडे का या फिर शेर का? सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा आपका शेर। गिर वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये शेर का संरक्षण करता है। किसका? शेर का। यहाँ पर दिया हुआ है और कुछ कुछ जीवों के बारे में भी यहाँ पर जानकारी दी हुई है, कौन सा उद्यान है, कौन सा प्रमुख जानवर है, कौन सा स्थान है, है ना। सबसे पहले गिर वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के गुजरात राज्य में कहाँ पर है? गुजरात में है, है ना। पूछा जाए सीधा सीधा गिर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है, तो गुजरात राज्य में स्थित है। लगभग 1424 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। गिर राष्ट्रीय उद्यान अपने एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है, जैसा कि अभी विकल्प में था शेर, तो विकल्प में आपने टिक कर दिया शेर, है ना। अब यहाँ पर कुछ प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान दिए हुए, स्थान दिए हुए, उनके प्रमुख जानवर दिए हुए हैं, जैसे कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क, जो कि सबसे पुराना, भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, है ना। जिसका पुराना नाम क्या है? हेली नेशनल पार्क है।
इसका स्थापना कब हुई थी? 1936 में हुई थी, है ना। ये सारी जानकारी आपको पता होना चाहिए। तो ये कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तराखंड में स्थित है और ये किस जानवर जानवर के लिए प्रसिद्ध है? रॉयल बंगाल टाइगर। इंपॉर्टेंट है, ये जानकारी आपको पता होना चाहिए। आगे बात करेंगे काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। असम में स्थित है। ये एक सींग वाला गेंडा पूछा जाता है कि एक सींग वाला गेंडा जो उद्यान राष्ट्रीय उद्यान है वो कौन सा है? तो वो है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। कहाँ पर स्थित है? तो असम में है। गिर राष्ट्रीय उद्यान जैसे कि अभी प्रश्न पूछा जा रहा था तो वो गुजरात में है और एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है। सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान आपका पश्चिम बंगाल में है और ये रॉयल बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान आपका राजस्थान में है, ये भी आपका रॉयल बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है, है ना। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान यदि पूछे कि सबसे ज्यादा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है तो वो है मध्य प्रदेश में। कहाँ पर है सबसे ज्यादा राष्ट्रीय उद्यान आपके मध्य प्रदेश में होंगे। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है जो बाघ के लिए प्रसिद्ध है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में है जो कि बाघ के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि बाघ का संरक्षण करते हैं ये सभी, है ना। जो जो जिन जिन जानवरों के मैं नाम ले रहा हूँ वो संरक्षण भी करते हैं और इसलिए प्रसिद्ध होते हैं ना। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, बाघ के लिए प्रसिद्ध है। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो जम्मू और कश्मीर में है, कश्मीरी हंगुल जिसे हिरण भी कहा जाता है। हेमिल नेशनल पार्क जम्मू और कश्मीर में है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। ये हिम तेंदुए के लिए प्रसिद्ध है। और अंतिम है आपका पेरियार राष्ट्रीय उद्यान जो केरल में है और एशियाई हाथी के लिए प्रसिद्ध है। एशियाई हाथी के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? पेरियार राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? केरल में स्थित है ना। तो 10-11 राष्ट्रीय उद्यान दिए हुए हैं, कहाँ पर है और यहाँ पर कौन से जानवर प्रसिद्ध है, कौन से जानवर के लिए संरक्षण है, ये सारी जानकारी आपको इस प्रश्न के माध्यम से दे दी गई है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा में होने वाली सभाओं की अध्यक्षता कौन करता है? जो राज्यसभा में सभाएं होती हैं उसकी अध्यक्षता कौन करता है? उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश। कौन करता है राज्यसभा में होने वाली सभाओं की अध्यक्षता? जो राज्यसभा होता है वो उच्च सदन होता है, है ना, उच्च सदन होता है राज्यसभा, है ना। इसकी इन इसमें जो सभाएं होती है उसकी अध्यक्षता अध्यक्षता कौन करता है ये आपको बताना है। तो सही आंसर होगा उपराष्ट्रपति। कौन करता है? उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति के बारे में सारी जानकारी यहाँ पर दी हुई है, एक एक करके सुनिएगा। भारत के उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होते, पदेन सभापति राज्यसभा के उपराष्ट्रपति होते हैं। और राज्यसभा भारतीय लोकतंत्र की क्या है? उच्च सदन है। यदि उच्च सदन कौन सी है तो आपको पता होना चाहिए वो आपकी राज्यसभा है, है ना। इसमें कितने सदस्य होते हैं तो याद रखिएगा 250 सदस्य होते हैं और आपको पता भी होगा। और 250 सदस्यों में 12 सदस्य ऐसे होते हैं जो राष्ट्रपति उनको चुन सकता है, मनोनीत कर सकता है। 12 सदस्य अपने हिसाब से वो मना सकते हैं राष्ट्रपति, है ना। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तथा अन्य 238 सदस्यों का चुनाव होता है। 238 जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव होता है, लेकिन बारह सदस्यों का चुनाव नहीं होता है, वो सीधे सीधे राष्ट्रपति चुन सकता है। राज्यसभा में सदस्य की जो चुने जाते हैं वो कितने वर्ष तक चुने जाते हैं? छह वर्ष के लिए, है ना। जिनमें से जो एक तिहाई सदस्य होते हैं वो दो साल में सेवानिवृत्त होते हैं, ये याद रखिएगा, दो साल में इनकी सेवानिवृत्त हो जाती है, ये रिटायर होते जाते हैं ना, यानी कि उससे सेवा काल उनका समाप्त होता जाता है। उपराष्ट्रपति यानी कि जो सभापति होता है उनका कार्यकाल कितना होता है? तो उनका कार्यकाल होता है पांच वर्ष। इनका चुनाव अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा होता है, यानी कि सीधे रूप से नहीं होता है, इसमें जनता वोट नहीं करते, जनता द्वारा ये नहीं चुने जाते हैं, अप्रत्यक्ष रूप से होता है निर्वाचन, जिसमें दोनों सदनों के सदस्य होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा, इन दोनों सदनों के सदनों के जो सदस्य होते हैं वो इनका चुनाव करते हैं ना, ये याद रखिएगा। सीधा सीधा इनका चुनाव नहीं होता, अप्रत्यक्ष रूप से होता है। आगे बात करेंगे निम्न में से किस मिट्टी का विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है, ये इंपॉर्टेंट है, सर्वाधिक क्षेत्र पर फैली हुई भारत में मिट्टी कौन सी है? आ, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी या फिर बलुई मिट्टी इंपॉर्टेंट है, आगे पूछा जा सकता है। राइट आंसर होगा जलोढ़ मिट्टी, है ना, इंपॉर्टेंट है। जलोढ़ मिट्टी जो है ये भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाई जाती है, यानी कि मिट्टी का विस्तार है सबसे ज्यादा, है ना, सीधा सीधा सबसे ज्यादा मिट्टी कहाँ पर पाई जाती है, आ, कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो वह है जलोढ़ मिट्टी। कौन सी? जलोढ़ मिट्टी। आगे हम बात करेंगे जलोढ़ मिट्टी का विस्तार भारत का सर्वाधिक क्षेत्रफल लगभग कितना है, पैंतालीस दशमलव छह प्रतिशत है। परसेंटेज आपको ध्यान में नहीं रखना है, है ना, सिर्फ थोड़ा सा देख लीजिएगा। जलोढ़ मिट्टी का निर्माण जो है नदियों द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी से होता है। पूछा जाता है कि इसका निर्माण कैसे होता है, तो इसका जो निर्माण होता है वो नदियों द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी से होता है। और यह मिट्टी कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है। कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी होती है, तो वो जलोढ़ मिट्टी होती है। कौन सी? जलोढ़ मिट्टी। और जलोढ़ मिट्टी को दोमट और कछार मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है ना, याद रखिएगा। दोमट और कछार मिट्टी के जो अन्य नाम है वो क्या है, जलोढ़ मिट्टी। या फिर जलोढ़ मिट्टी का अन्य नाम क्या है, दोमट और कछार। दोमट और कछार मिट्टी के नाम से भी जलोढ़ मिट्टी आ, मतलब इसको कहा जाता है ना, दोमट और कछार मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी मुख्य रूप से उत्तरी मैदानों में पाई जाती है। कहाँ पर? उत्तरी मैदानों में पाई जाती है जलोढ़ मिट्टी मुख्य रूप से। और जलोढ़ मिट्टी तीन मुख्य नदियों द्वारा लाई जाती है। यदि यहाँ पर नदियों के नाम पूछे मुख्य रूप से तो वहां पर विकल्प में सिंधु दे दे, अलग अलग दे दे तो भी मैं आपको बता रहा हूँ, चाहे तीनों में से एक नाम दे दे, सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र, यदि इन तीनों में नाम एक दे दे तो आप वहां पर टिक कर दीजिएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ये तीन मुख्य नदियां हैं, नदियां हैं, इनके द्वारा जलोढ़ मिट्टी को लाया जाता है, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र। आगे हम बात करें भारत के सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी जलोढ़ मिट्टी, जैसे कि अभी हमने आपको बताया सबसे ज्यादा पाई जाती है। इसमें धान, गेहूं, मक्का, तिलहन, दलहन आदि फसलें उगाई जाती है। धान, गेहूं, मक्का, तिलहन, दलहन आदि जो फसलें होती हैं ये जलोढ़ मिट्टी में उगाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार की होती है, एक होती खादर और एक होती बागर। ये याद रखिएगा इंपोर्टेंट है। जो खादर होती है वो आपकी नई मिट्टी होती है, नई मिट्टी को खादर कहते हैं और जो पुरानी मिट्टी होती है उसे बागर कहते हैं। यहाँ पर लिखा भी हुआ, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बागर कहा जाता है और नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहा जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। क्षेत्रफल के आधार पर भारत में मिट्टियों का सही क्रम भी मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। जैसे कह सकते हैं कि अवरोही क्रम, सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है आपकी? जलोढ़ मिट्टी, एक नंबर पे। दो नंबर पे है आपकी लाल मिट्टी, तीन नंबर पे आपकी काली मिट्टी, चार नंबर पे आपके लेटराइट मिट्टी। ये क्रम भी आपसे पूछा जा सकता है, अवरोही क्रम है ना। तो जलोढ़ मिट्टी, फिर लाल मिट्टी, फिर काली मिट्टी और फिर लेटराइट मिट्टी, इस क्रम के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? पश्चिम बंगाल में, गुजरात में, राजस्थान में या फिर असम में? सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है ये पूछा गया है। सॉरी, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? तो ये राजस्थान में है, है ना। कहां पर है? राजस्थान में है आपका सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान। तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। यहाँ राजस्थान राज्य के कहां पर, किस जिले में स्थित है? तो अलवर जिले में स्थित है। इसका क्षेत्रफल आपका आठ सौ छियासठ किलोमीटर है। इसकी स्थापना 1955 में हुई थी। वन्यजीव आरक्षित भूमि घोषित किया गया था इसको 1955 में। उन्नीस सौ सेवेंटी एट, अठहत्तर की हम बात करें तो बाघ परियोजना रिजर्व का दर्जा इसे प्राप्त हुआ था। बाघ परियोजना रिजर्व का जो दर्जा है ये उन्नीस सौ अठहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी एट में इसको दर्जा प्राप्त हुआ था। और राजस्थान में जो अन्य राष्ट्रीय उद्यान है, जैसे कि मुझे लगता है मैं शायद पहले ही बता चुका हूँ, एक बार और देख लेते हैं, नहीं वो गुजरात का बताया था ना, राजस्थान का नहीं था। राजस्थान के जो अन्य राष्ट्रीय उद्यान है उसमें सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान मेन है आपका, ये पूछा जाता है। रणथंभौर के बारे में पूछा जाता है, केवलादेव के बारे में पूछा जाता है, रेगिस्तान राष्ट्रीय उद्यान के बारे में पूछा जाता है, दर्रा राष्ट्रीय उद्यान के बारे में पूछा जाता है। पांचों के पांचों इंपोर्टेंट है, याद कर लीजिएगा, ये सभी के सभी जो राष्ट्रीय उद्यान है राजस्थान में स्थित है। चलिए अगला प्रश्न है, पुष्कर मेला। पुष्कर मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है? सरल सा है, सभी को पता होगा, जयपुर में, उदयपुर में, जोधपुर में या फिर अजमेर में। पुष्कर मेला कहाँ पर आयोजित होता है? तो यह होता है आपका अजमेर में। कहाँ पर? पुष्कर मेला अजमेर में आयोजित होता है, है ना। इसके बारे में जान लेते हैं। जो पुष्कर मेला है ये राजस्थान के अजमेर जिले के पुष्कर शहर में आयोजित किया जाता है। कहाँ पर? अजमेर जिले के पुष्कर शहर में आयोजित किया जाता है। और कौन से राज्य में? राजस्थान में। राज्य के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। साथ में हम बात करें तो यहाँ जो मेला है ये पांच दिनों का मेला है। कितने दिनों का मेला है ये? पांच दिनों का मेला है, जो कार्तिक शुक्ल एकादशी से शुरू होता है। कब शुरू होता है? कार्तिक शुक्ल एकादशी से ये शुरू होता है और कार्तिक पूर्णिमा पर यह समाप्त होता है। टोटल पांच दिन का होता है। पुष्कर मेला को कार्तिक मेले के नाम से भी जाना जाता है। किस मेले के नाम से? कार्तिक मेले के नाम से भी इसे जाना जाता है। साथ में विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिता और आकर्षक कार्यक्रम आयोजित इस मेले में किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है? टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है यह बताना है। वरुण है, बुध है, शनि है या फिर शुक्र है। राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर शनि, है ना। शनि का सबसे बड़ा ग्रह, सबसे बड़ा उपग्रह, सॉरी सबसे बड़ा उपग्रह पूछे तो वो भी आपका कौन सा होगा? टाइटन ही होगा। टाइटन शनि ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है, साथ में सबसे बड़ा उपग्रह भी टाइटन होगा शनि का, है ना। इस बात का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है, साथ में इसके जो अन्य प्रमुख उपग्रह है जिसमें मीमासा है, एनसीलाडू है, टेथिस है, डियान है, रिया है, हाइपेरियन है, इपापेटस है और फोबे है। इनमें से भी यदि एक आपको प्रश्न में दे दे और पूछे कि किसका ये ग्रह है, सॉरी उपग्रह है, तो आपको पता होना चाहिए ये शनि ग्रह के उपग्रह है। और साथ में आपको पता होना चाहिए सौरमंडल में कितने ग्रह होते हैं, तो सभी को पता है आठ ग्रह होते हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण एवं वरुण। और इनका जो क्रम है वो किस प्रकार है, सूर्य से दूरी के क्रम में ही जमे हुए हैं, है ना। यानी कि सबसे निकटतम कौन सा, सूर्य का से निकटतम बुध है, उसके बाद शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति, शनि, अरुण एवं वरुण है। जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था। इस हिसाब से जो शनि है वो कौन से स्थान पर है, छठवें स्थान पर है। शनि ग्रह सूर्य से दूरी के क्रम में कौन से स्थान पर होगा, छठवें स्थान पर होगा। पहले यानी कि नजदीक ग्रह कौन सा है, बुध है। सबसे दूरी वाला ग्रह कौन सा है, वरुण है, है ना। लेकिन लेकिन सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है, कहने का मतलब जो शनि है, जो शनि ग्रह है ये आपका दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। पहला कौन सा है, यानी कि कहने का मतलब कि सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा होगा, तो आपका बृहस्पति होगा। बृहस्पति ग्रह आपके पहले नंबर पर आता है और दूसरे नंबर पर आपका शनि ग्रह आता है। इसलिए लिखा है कि शनि ग्रह सूर्य से दूरी के क्रम में छठवें स्थान पर है, लेकिन सबसे बड़ा ग्रह में दूसरे स्थान पर है, पहले स्थान पर आपका बृहस्पति है ना। और सौर मंडल में सबसे ज्यादा उपग्रह किसके हैं, तो वो शनि के हैं। सीधे सीधे प्रश्न पूछा जाता है कि सौर मंडल में सबसे ज्यादा उपग्रह किसके होंगे, शनि ग्रह के होंगे। कितने हैं, बयासी है। हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, जैसे कि अभी हमने बताया था बृहस्पति ग्रह है। सबसे छोटा और सूर्य से निकटतम ग्रह कौन सा है, बुध है ना। सबसे छोटा कौन सा है और निकटतम ग्रह कौन सा सूर्य का, बुध है। सबसे बड़ा कौन सा है आपका, बृहस्पति है। शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, टाइटन है, जो कि बुध ग्रह से भी बड़ा है, यानी कि बुध ग्रह से भी बड़ा है टाइटन, जो कि एक उपग्रह है। किसका है, शनि का, है ना। चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है। पूछा जाता है ना कि पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है। सौरमंडल का सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह है चंद्रमा। यह सीधा सीधा पूछा जाता है कि पृथ्वी का जो प्राकृतिक उपग्रह है वो कौन सा है, तो आपको पता होना चाहिए वो कौन सा होगा, आपका चंद्रमा होगा पृथ्वी का उपग्रह, है ना। याद रखिएगा, इंपोर्टेंट है और सबसे बड़ा है। आगे हम बात करें बुध और शुक्र, इंपोर्टेंट है, दोनों को याद रखिएगा। बुध और शुक्र ग्रह का कोई भी इन दोनों का उपग्रह नहीं होता है। कौन से ग्रह है जिनका कोई भी उपग्रह नहीं है, तो वो आपका बुध और शुक्र है। यहाँ पर देखिए दोनों में आंतरिक और बाह्य ग्रह, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। आंतरिक ग्रह के अंतर्गत कौन कौन से ग्रह आते हैं और बाह्य ग्रह के अंतर्गत कौन कौन से ग्रह आते हैं आपको पता होना चाहिए। आंतरिक ग्रह में बुध आएगा, शुक्र आएगा, पृथ्वी और मंगल, ये आंतरिक ग्रह के अंतर्गत आएगा। बाह्य ग्रह, ग्रह में आपका बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये चारों जो ग्रह है बाह्य ग्रह में है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल ये आपके आंतरिक ग्रह में है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इस पर एक प्रॉपर मैंने वीडियो बनाया है जिसमें सौ प्रश्न आपको दिए हैं, है ना, उस पर सारी जानकारी आपको दी है इन ग्रहों के बारे में, तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, हर एक प्रश्न को समझाया भी है। तो सौ प्रश्न सौर मंडल पे है, सौर मंडल के सौ प्रश्न online study with DK search करेंगे तो आपके पास सामने वीडियो आ जाएगा। भारत में हिमाचल सॉरी हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? हिमालय की सबसे ऊंची चोटी माउंट के टू है, माउंट एवरेस्ट है, माउंट चंचनजंगा है, माउंट धौलागिरी है। भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी के बारे में पूछा गया है तो वो है आपका केटू, है ना, माउंट केटू। भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? माउंट केटू है, जो कि गॉडविन ऑस्टिन भी से कहते हैं। भारत की, भारत में स्थित हिमाचल की सबसे ऊंची चोटी होगी आपकी केटू, जिसे गॉडविन ऑस्टिन भी कहते हैं। और यहाँ चोटी कहाँ पर, सॉरी कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर के काराकोरम श्रेणी में। इंपॉर्टेंट है, जम्मू कश्मीर के काराकोरम श्रेणी में ये चोटी स्थित है केटू, है ना। और इस चोटी की ऊंचाई कितनी है? 8611 मीटर। कितनी है? यहाँ पर ऊंचाई आपको याद रखना है, आ, कितनी है? 8611 मीटर है। और विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? यहाँ पर देखिए विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी के बारे में पूछा गया है। आपकी सीटेट एग्जाम उठा के देख लीजिए, यूपीटेट सभी में पूछा गया है, और यहाँ सीटेट में तो इसकी ऊंचाई के बारे में भी पूछा गया है, तो ऊंचाई के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। विश्व की सबसे ऊंची जो पर्वत चोटी है वो है आपका एवरेस्ट। कौन सी है? एवरेस्ट, जो हिमाचल की ही चोटी है, जो कि कहाँ पर स्थित है? आपके नेपाल में है। यहाँ पर यह भी ध्यान दीजिएगा, स्थित कहाँ पर है? नेपाल में है। और इसकी ऊंचाई कितनी है? 8850। कहीं कहीं 8848 भी दे रखी है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। 50 दे या फिर 48 दे, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, है ना। दोनों में से एक विकल्प आएगा, दोनों एक साथ नहीं आएंगे। अगला प्रश्न है, एक मार्ग का संबंध है। जो एक मार्ग है इसका संबंध किससे? गुणवत्ता से है, पैकेजिंग से है, संसाधन से है या फिर उत्पादक से है। एक मार्ग का संबंध किससे है ये आपको बताना है। सही आंसर होगा गुणवत्ता से। जो एक मार्ग का संबंध होता है वो गुणवत्ता से होता है। यहाँ पर सारी जानकारी दी गई है। एक मार्ग का संबंध गुणवत्ता से है और एक मार्ग का पूर्ण रूप क्या होता है? एग्रीकल्चर मार्केटिंग होता है ना। इसका पूरा नाम क्या होता है? Agriculture marketing. और केंद्रीय एक मार्ग प्रयोगशाला इसका कहाँ पर है? तो नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है। इसकी प्रयोगशाला के बारे में पूछे तो आपको पता होना चाहिए, नागपुर महाराष्ट्र में। इसके अलावा ग्यारह नोडल शहर है, इसके बारे में ज़्यादा जानकारी आपको रहने दीजिए, है ना। इसको आपको इतना याद रखना है, केंद्रीय एकमार्ग प्रयोगशाला जो है नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है। ग्यारह नोडल शहरों के बारे में कुछ ज़्यादा खास पूछा नहीं जाता है।
आगे हम बात करेंगे, यहाँ भारत में कृषि उत्पादों उत्पादों लिखा हुआ पाया जाता है, कृषि उत्पादकों में लिखा हुआ पाया जाता है। भारत सरकार की एजेंसी विपणन और निरीक्षण निदेशालय द्वारा कृषि उत्पादों की गुणवत्ता जांचने के बाद दिया जाता है ना। इसका मतलब यह है कहने का कि जो कृषि उत्पाद है उसमें ये एक मार्ग लगा होता है ना, ये है उसकी गुणवत्ता को जांचने के लिए ये जो एक मार्ग को लगाया जाता है। और यहाँ भारत में कृषि उत्पादों पर कार्यरत एक प्रमाण चिन्ह होता है। आपने देखा होगा कहीं कहीं आपने जो कृषि उत्पादक आ, कुछ चीजें आप खरीदते हैं उस पर ये एक मार्ग का चिन्ह लगा होता है, उससे ये पता चलता है उसकी गुणवत्ता को जांचा गया है, है ना। आगे बात करें, कृषि उत्पादन अधिनियम ग्रेडिंग और मार्केटिंग उन्नीस सौ सैंतीस में लागू हुआ था। ये कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस में लागू हुआ था। इसे कृषि मंत्री किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? याद रखिएगा कृषि मंत्री के द्वारा। नाम क्या था उनका? राधा मोहन सिंह द्वारा इसको लॉन्च किया गया था और बाद में सन उन्नीस सौ छियासी में इसे संशोधित किया गया था। तो यहाँ पर लागू उन्नीस सौ सैंतीस में किया गया था, उन्नीस सौ छियासी को इसको संशोधित किया गया था। और आज के समय में एक मार्ग मानक में दो सौ पाँच खाने पीने की चीजों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कितने? दो सौ पाँच लगभग, है ना, जिसमें जो ज्यादातर होंगे जो इंपॉर्टेंट है वो गेहूं है, चावल, दालें, तेल, फल, फूल, सब्जियां, आवश्यक जो खाद्य पदार्थ है उसमें ये आपको पाया जाता है। आईएसआई सुना होगा आपने, ये औद्योगिक उत्पादक में गुणवत्ता बनाए रखने के लिए इसकी आवश्यकता होती है, इसको मानक बनाता है ये, है ना, आवश्यक मानक बनाता है। और आईएसआई मार्क बिजली के उपकरणों जैसे कि switch, electronic motor wiring, cable, heater, kitchen appliances, आपको ये जानकारी होना चाहिए सिर्फ कि आईएसआई जो है ये बिजली के उपकरणों में इसको लगाया जाता है, है ना, इसके उत्पादक में, जिसमें आपके सारे उपकरण आ जाएंगे बिजली के उसमें, है ना, आईएसआई। ये हॉलमार्क, इसका उपयोग कीमती धातु की हॉलमार्क की हम बात करें तो इसका उपयोग कीमती धातु की वस्तुओं की शुद्धता या सुंदरता की गारंटी के लिए किया जाता है। यह सोने के आभूषणों के लिए भारत में मानकीकृत का प्रमाण पत्र प्रदान करता है। आपको इतना याद रखना है कि जो हॉलमार्क होता है ये कीमती धातु जो होती हैं जिस जैसे कि सोना वगैरह जो आभूषण होते हैं उसके लिए भारत में मानकीकृत का प्रमाण पत्र ये प्रदान करता है ना। भारत सरकार ने 16 जून 2021 में सोने के आभूषणों और कलाकृतियों की हॉलमार्किंग अनिवार्य कर दी। कब कर दी गई? कब से? 16 जून 2021 से। अगला प्रश्न है, वायुदाब नापने वाला यंत्र किस नाम से जाना जाता है? बैरोमीटर, थर्मामीटर, सिस्मोग्राफ या फिर हाइग्रोमीटर। सही आंसर क्या होगा? यहां पर सही आंसर होगा बैरोमीटर। वायु दाब नापने वाले यंत्र किस नाम से जाना जाता है? तो ये बैरोमीटर के नाम से जाना जाता है। पहला वाला विकल्प आपका सही होगा और इसका आंसर आप सभी को पता होगा। देखिए, वायुदाब नापने के लिए बैरोमीटर नामक यंत्र का प्रयोग किया जाता है। मानव शरीर का तापमापन हेतु थर्मामीटर का, भूकंपी तीव्रता सिस्मोग्राफ, वायुमंडल की आर्द्रता हाइड्रोमीटर से मापते हैं ना। इन तीनों के बारे में भी आपको याद होना चाहिए। अगला प्रश्न है, प्याज आलू अदरक। प्याज आलू अदरक क्या है? क्या जड़ है, तना है, अपस्थानिक जड़ है या फिर शल्क पत्र है? सरल सा है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ये सीटेट एग्जाम में भी पूछा गया है। सही आंसर होगा आपका तना।
याद रखिएगा प्याज, आलू और अदरक ये तीनों क्या है, तने हैं, है ना। यहाँ पर छोटी सी जानकारी दी गई है, जैसे कि तने में आपका आलू आ जाएगा, प्याज आ जाएगा, अदरक आ जाएगा। जड़ में आपका मूली, गाजर, चुकंदर, टेपियोका, शकरकंद, है ना। इसमें एक छोटी सी ट्रिक है जिसमें इस प्रकार से नुकीली चीज निकली होती है, यानी कि नोक होती है, जैसे कि आपने मूली देखी होगी उसके निचले हिस्से में नोक होती है, तो वो जो नोक वाली चीज़ें होती है वो जड़ के अंतर्गत आती है। जो गोल गोल होती हैं, जैसे कि आलू हो गया, प्याज हो गया, अदरक हो गया, इनमें किसी भी प्रकार की नोक नहीं निकली होती हैं, तो ये सभी तने में आती हैं। जड़ में आपके जिसमें नोक निकली होती, जड़ निकली होती है ना, इस प्रकार से वो सारी क्या होती है, जैसे मूली गाजर आपने देखा होगा इस प्रकार से रहती है, चुकंदर, टेपियोका, शकरकंदी, ये सभी जड़ के अंतर्गत आते हैं। पत्ता में आपका धनिया का पत्ता, गोभी, अरबी, पालक, कड़ी पत्ता, ये सभी पत्ते के अंतर्गत है। बीज में चना, बाजरा, सरसों, गेहूं, धान, फूल, सहजन, केला, कचनार, फली, मटर, ये सभी बीज के अंतर्गत आ गया। फली में आपका मटर आ गया। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, तने के अंतर्गत जड़, पत्ता, बीज, फली, इन सभी में कौन कौन से फल, फूल, सब्जी आते हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी का नाम आपको बताना है, स्कर्वी है, बेरी बेरी, रतौंधी या फिर थकान है। इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। सही आंसर होगा आपका स्कर्वी। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, कौन सी बीमारी होती है, तो स्कर्वी रोग हो जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम, जैसे कि शरीर में विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। और विटामिन सी का रासायनिक नाम आपको, आपको पता होना चाहिए, एस्कॉर्बिक एसिड इसका रासायनिक नाम होता है विटामिन सी का, है ना। और खट्टे पदार्थों में पाया जाता है आपका विटामिन सी। जितने भी खट्टे पदार्थ होते हैं उन सभी में विटामिन सी पाया जाता है। आंवले में सबसे ज्यादा विटामिन सी किसमें पाया जाता है, आंवले में पाया जाता है। किसमें, आंवले में। साथ में इसके मुख्य स्रोत होता है आपका आंवला, संतरा, नींबू और टमाटर। जो भी खट्टे पदार्थ होते हैं उन सभी में विटामिन सी पाया जाता है, लेकिन सबसे ज्यादा आपका आंवले में पाया जाता है। और विटामिन ए की हम बात करें तो विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल, और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है, रतौंधी रोग होता है। और इसके मुख्य स्रोत होता है दूध, घी, गाजर, अंडे और पालक। यह विटामिन ए के मुख्य स्रोत होते हैं। इसकी कमी से रतौंधी रोग होता है। इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है। साथ में आपको विटामिन ए के बारे में भी जानकारी होना चाहिए। विटामिन बी की बात करें तो इसका रासायनिक नाम थायमिन है और इससे बेरी बेरी नामक रोग होता है और उसके मुख्य स्रोत होता है आ, मुख्य स्रोत होते हैं खाद्यान्न, अंडा, दाल, हरी सब्जी, इन सभी में विटामिन बी पाया जाता है। इसका रासायनिक नाम आपको पता होना चाहिए। इसके इससे कौन सा रोग होता है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य में कोई समुद्री सीमा नहीं है? कोई से भी समुद्री सीमा कौन से राज्य में नहीं है? गुजरात, गोवा, राजस्थान या फिर महाराष्ट्र। सही आंसर क्या होगा?
तो इसका सही आंसर होगा राजस्थान, है ना। राजस्थान राज्य में कोई समुद्री सीमा नहीं है। टोटल कितने राज्य हैं? नौ राज्य हैं। नौ राज्यों में समुद्री तटीय, मतलब भारत के समुद्री तटीय राज्य कितने हैं? नौ है, जिसमें आपका गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटक है, केरल है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। इन नौ राज्यों को याद कर लीजिएगा। इन नौ के नौ राज्य भारत के समुद्री तटीय राज्य हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। इनके अलावा कोई सा भी राज्य दे दे तो आपको यदि इन नौ राज्यों के बारे में पता होगा तो आप बाद बाकी के जो राज्य उन पर टिक कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि राजस्थान आ जाए, और भी दूसरे राज्य दे सकते हैं। तो इन नौ राज्यों के बारे में आपको पता होना चाहिए। साथ में केंद्र शासित प्रदेश की हम बात करें तो केंद्र शासित प्रदेश में पुदुचेरी, दमन द्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप एवं लक्षद्वीप, ये सभी क्या है, भारत के समुद्री तटीय केंद्र शासित प्रदेश और तटीय राज्य है ना, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है, भारत की प्रथम महिला आईपीएस अफसर कौन है? सभी को पता है आईपीएस अफसर के बारे में। प्रतिभा पाटिल है, प्रज्ञा नायडू है, किरण बेदी बेदी है या फिर हंसा मेहता है। तो सभी को पता है किरण बेदी भारत की प्रथम महिला आईपीएस अफसर है, है ना। इनके बारे में आपको बता दूं मैं कि भारत की प्रथम महिला आईपीएस 1972 बैच की किरण बेदी कौन सी बैच की है? 1972 बैच की है। इनका कार्यकाल जो रहा है 1972 से 2007 तक रहा है। टोटल इन्होंने अपना 35 वर्ष दिया है। उसके बाद इन्होंने अपनी इच्छा से सेवा निवृत्ति ले ली, यानी कि पूरी सेवा काल इन्होंने नहीं दिया है, है ना, 35 वर्ष तक दिया है। उसके बाद अपनी इच्छा से इन्होंने सेवा निवृत्ति ले ली है। इनको प्रमुख पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। कौन कौन से पुरस्कार है? संयुक्त राष्ट्र पदक 2004 में मिला था, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार उन्नीस सौ चौरानवे में मिला था इनको, राष्ट्रीय का पुलिस पदक उन्नीस सौ उनहत्तर में उनासी में मिला था, 1979 में मिला था। और किरण बेदी जो है, जो इम्पोर्टेंट है, ये भी पूछा जाता है, जो किरण बेदी है वो 28 मई 2016 से 16 फरवरी 2021 तक केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी के राज्यपाल भी रही, यानी कि राज्यपाल भी रह चुकी है। किरण बेदी पुडुचेरी की राज्यपाल भी रह चुकी है। 28 मई 2016 से 16 फरवरी 2021 तक राज्यपाल रही है पुडुचेरी की, है ना, जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है। इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से किस राज्य में गल्फ ऑफ मन्नार मेरिन राष्ट्रीय पार्क स्थित है? गुजरात, तमिलनाडु, अंडमान निकोबार द्वीप समूह या फिर पश्चिम बंगाल। ये पश्चिम बंगाल लिखा हुआ है यहाँ पर, है ना। सही आंसर क्या होगा? गल्फ ऑफ मन्नार, ये कुछ समय पहले भी मैंने आपको शायद बताया था, इसके बारे में नहीं बताया है तो यहाँ पर बता दूंगा। ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। कहाँ पर है? तमिलनाडु राज्य में। बी वाला विकल्प आपका सही होगा, है ना। गल्फ ऑफ मन्नार यानी कि मन्नार की खाड़ी में स्थित राष्ट्रीय पार्क भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित है। कहाँ पर है? तमिलनाडु राज्य में। यहाँ उथले पानी की खाड़ी, क्या है ये? उथले पानी की खाड़ी है जो हिंद महासागर में लक्षद्वीप सागर के एक भाग का निर्माण करती है और भारत के रामेश्वर द्वीप से लेकर श्रीलंका के मन्नार द्वीप तक स्थित है। कहाँ तक है ये? भारत के रामेश्वर द्वीप से लेकर श्रीलंका के मन्नार द्वीप तक स्थित है।
अगला प्रश्न है, असम का प्रसिद्ध एक सिंह वाले गेंडे वाला वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? जैसे कि इसके बारे में मैं जिक्र कर चुका हूं, बता चुका हूं, मानस, काजीरंगा, गिर जंगल या फिर कान्हा किसली। थोड़ी देर पहले ही मैंने इसके बारे में आपको बताया था। राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, है ना, बी वाला विकल्प आपका सही होगा। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी भी रखी कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1908 में हुई थी और इसे यूनेस्को द्वारा 1985 में विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। इसे विश्व धरोहर स्थल कब घोषित किया गया था यूनेस्को द्वारा? 1985 में। स्थापना इसके 1908 में हुई थी। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक सिंग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। एक सिंग वाला गेंडे IUCN की लाल सूची यानी कि रेड डाटा जो बुक है उसमें रखा गया है। रेड डाटा बुक में किसको रखा जाता है? जो विलुप्त हो रहे हैं ना, जो विलुप्त होने की कगार पर है, जैसे कि जानवरों की लुप्त प्राय प्रजाति को रेड डाटा बुक में रखा जाता है, सूचीबद्ध किया जाता है। IUCN का पूरा नाम है international union for conservation of nature and natural resources, है ना, ये इसका पूरा नाम होता है। ये एक रेड डाटा बुक होती है जिसमें जो लुप्त हो जाते हैं, लुप्त होने की कगार पर जो जानवर होते हैं उनका वर्णन उसमें होता है, उनकी सूची उसमें दर्शाई जाती है। अगला प्रश्न है, पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन से कौन सा राज्य जुड़ा हुआ है? सरल सा है और काफी बार यह भी चार से दो से तीन बार या फिर चार बार इस प्रश्न को पूछा गया है। उत्तर उत्तर प्रदेश है, झारखंड है, उत्तराखंड है, छत्तीसगढ़ है, कुछ अलग अलग प्रकार से इस प्रश्न को पूछा है, लेकिन कभी राज्य पूछ लिया जाता है, कभी उससे संबंधित नेताओं के बारे में पूछा जाता है, कभी उसके जिलों के बारे में पूछा जाता है। इस प्रकार से इस प्रश्न को घुमा फिरा कर पूछा गया है। राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर उत्तराखंड, है ना, क्या होगा? उत्तराखंड। यह आंदोलन जंगलों की अंधाधुंध और अवैध कटाई को रोकने के लिए कब किया गया था? 1973 में, है ना, 1973 में चिपको आंदोलन की शुरुआत हुई थी। ये उत्तराखंड प्रदेश के चमोली जिले से प्रारंभ हुआ था। यहाँ पर जिले भी, जिला भी आपको ध्यान रखना है। चिपको आंदोलन के प्रणेता के बारे में आपको ध्यान देना है। सुंदरलाल बहुगुणा है। इनके साथ साथ आंदोलन में कामरेड गोविंद सिंह रावत साथी थे। इनके चंडी प्रसाद भट्ट और श्रीमती गौरा देवी भी शामिल थी। इन चारों पांचों के बारे में नाम, जो चार पांच मैंने नाम बताए हैं, इन नामों को भी आपको याद रख लेना है क्योंकि इनके बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है और पूछा भी गया है। जीवों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है इथोलॉजी में, नियोलॉजी में, इथोलॉजी में या फिर डेमोलॉजी में। सरल सा ही आपको पता होगा कि जो जीवों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है इथोलॉजी में किया जाता है। किसमें? इथोलॉजी में। अगला प्रश्न है, बिहू राज्य के किस राज्य का लोक नृत्य है? बिहू सॉरी बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? राजस्थान, तमिलनाडु, असम या फिर उत्तर प्रदेश। बिहू है ना, सरल सा है और काफी बार इस प्रश्न को भी पूछा गया है। सही आंसर होगा असम या फिर असम। बिहू भारत के असम राज्य का लोक नृत्य है। कुछ प्रमुख लोक नृत्य भी मैंने यहाँ पर रखे हैं, जैसे कि जो घूमर नृत्य है ये आपका राजस्थान का है, भरतनाट्यम आपका तमिलनाडु का है, रासलीला और नौटंकी आपका उत्तर प्रदेश का है, कथकली आपका केरल का है, कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश का है। ये जो पांच नृत्य मैंने आपको बताए हैं इंपोर्टेंट हैं, याद कर लीजिएगा।
अगला प्रश्न है, भूकंप मापा जाता है किसमें मापा जाता है? बोफोर्ट में, डेसिबल में, न्यूटन में या फिर रिक्टर पैमाने में? सभी को पता है कि भूकंप किसमें मापा जाता है, भूकंप रिएक्टर पैमाने में मापा जाता है। डी वाला विकल्प आपका सही होगा। और ब्यूफोर्ड की हम बात करें, ब्यूफोर्ड पैमाना या फिर इसे ब्यूफोर्ड भी कहा जाता है, ब्यूफोर्ड पवन बल पैमाना भी कहा जाता है, जिसमें पवन वेग मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ध्वनि को डेसिबल इकाइयों में मापा जाता है। न्यूटन की बात करें तो न्यूटन का उपयोग बल मापने के लिए किया जाता है, तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला और अंतिम प्रश्न है, जैसे कि टोटल मैंने बोला था 50 प्रश्नों के बारे में और ये 50 प्रश्न यहीं पर खत्म होंगे आपका। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 5 नवंबर को, इसके बारे में आपको बता चुका हूं, नवंबर है ना, थोड़ा सा उल्टा लिख गया है, 5 नवंबर, 5 फरवरी, 5 जून या फिर 5 सितंबर। तो इसके बारे में थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया था कि ये 5 जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। और बाकी के जो विकल्प है उसके बारे में आपको बता देते हैं। विश्व पर्यावरण की समस्याओं के प्रति जागरूक फैलाने के लिए 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, थोड़ी देर पहले ही बताया था। 5 जून उन्नीस सौ तिहत्तर को पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया। प्रमुख दिवस यानी कि 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस, 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस, 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस और 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। ये 50 प्रश्न यहीं पर आपके कंप्लीट होते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से बताना है। इसी प्रकार का और भी यदि आपको वीडियो चाहिए तो भी आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं। तो जल्द ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।